नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष पुनिया और मैं आप सबका स्वागत करता हूं गेम ऑफ लाइफ में। आज हमारे साथ हैं Rajat Mehta. आप सबकी रिक्वेस्ट से दोबारा हमने इनको बुलाया है और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। रजत जी, कैसे हो?
बिल्कुल बढ़िया। और आपको पता ही होगा कि अभी पूरा लास्ट मंथ में, पूरा दिसंबर का मंथ अराउंड छः साल बाद मैं इंडिया गया था, तो कुछ चीज़ें थी करने वाली लॉन्ग पेंडिंग, जो कहते हैं ना सही जब टाइम हो, जब करने लायक हालात हो, तो वो चीज़ें उन्हीं टाइम पे कर लेनी चाहिए, बाद में फिर पता नहीं रहता हो ना हो। तो जो जो करना था मैं करके आ गया। It was a worthwhile visit. और तो अभी जो चीज़ें करनी थी मेरे, वो आई एम फीलिंग लाइट, वो मेरे कंधों से, शोल्डर से वो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी खत्म हो चुकी है। तो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड। और ये साल काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, मैंने अपने चैनल पे भी बोल रखा है कि पिछले साल जो जो कवर किया, जो जो वीडियोस कवर किए, वो एज अ फाउंडेशन लोग ले सकते हैं। उसके ऊपर बिल्ड करके थोड़ा सा एडवांस्ड, थोड़ा सा लोगों को और डीपर इंसाइट्स बतानी है, जिसमें से हमेशा फाइव परसेंट या टेन परसेंट इस वर्ल्ड के लिए, वर्ल्ड के इवेंट्स के हिसाब से जो जो हो रहा है, और नाइन्टी परसेंट जो हमारा मेन, जो हमारा फोकस है, which is spiritual evolvement of each and every one. तो वही मेरा इस साल भी फोकस रहेगा। और अगले साल से फिर I will be moving into some other direction. तो looking forward to this first interview of twenty twenty three with you.
<laughs> Thank you for joining us. So some spiritual warfare is going on, right? So in this video, we'll discuss about this topic only. Right now, what is the situation? What is the timeline in which we are living right now? और आगे के इवेंट आपके हिसाब से किस तरीके से होने चाहिए या किस तरीके से हो सकते हैं, जिसके चांसेस हैं। करंटली अभी हम ऐसे पॉइंट पे हैं जहां पे जो राइचियसनेस है या धर्म है वो हार रहा है, सच्चाई एक तरीके से ऐसा लग रहा है, दिख रहा है कि हार रही है, या फिर एविल साइड, डार्कनेस हर चीज को ओवर पावर कर चुकी है। तो मैं यहाँ से आपसे पूछना चाहूंगा कि आगे के इवेंट्स आपको क्या लगता है किस तरीके से जो अभी नेगेटिव साइड है, क्या वो राइज करेगी, क्या वो बिल्कुल टॉप में आएगी, किस तरीके से आपको लगता है इस प्लेनेट पे अभी इवेंट्स होंगे स्पिरिचुअली, मटेरियलिस्टिकली, जैसे भी जो जो हर किसी को समझ में आए। मैं चाहता हूं कि एक लेमैन इंसान को भी ये समझ में आए कि क्या चल रहा है, क्योंकि 2020 से पहले लोग नहीं सोचते थे, अब लोग इस पॉइंट पे पहुंच गए हैं कि वो थोड़ा बहुत सोचने लगे हैं कि क्या चल रहा है। एग्जिस्टेंशियल क्वेश्चन उन सबको आ रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट कारण हो सकते हैं इन सब चीजों के। तो मैं आपसे यहाँ से अब आपके ऊपर ही भरोसे छोड़ता हूं, आप बताइए कि जिससे लोग डरें भी ना और जिससे लोग वो कर पाए जो उन्हें करना चाहिए इस पर्टिकुलर टाइम में।
देखो, सबसे पहले जो जो स्पिरिचुअली प्रिपेयर्ड है, मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊँगा जितना डिटेल में आपने मुझसे पूछा है, लेकिन स्टार्ट मैं यहाँ से करूँगा कि मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पे बहुत बार बोला हुआ है, get ready with your popcorn, we are in for a ride. यहाँ से जो इवेंट्स अब होने वाले हैं, वैसे तो 2020 के बाद ही हम उस पीरियड में हैं, पर आगे खास तौर से 2025 के अराउंड और 2025 के जो बाद का जो सेकंड हाफ होगा वो एक बहुत दिलचस्प होने वाला है। भयावह होगा उन लोगों के लिए who are not in the know, जिनको पता नहीं है क्या हो रहा है, जो केवल इस बाहर की दुनिया में बहिर्मुखी होके इस माया को सब कुछ मान के चले चल रहे हैं। हाय मेरा पैसा, हाय मेरे घर वाले, हाय मेरी नौकरी, हाय मेरी गाड़ी, मेरा सोना, उन लोगों के लिए भयावह होगा। पर जो लोग अपने आप को डीक्लच करेंगे इस टाइम में, वो उनके लिए कुछ डरने की बात नहीं है। ये इसलिए <clears throat> कि 2020 के बाद जो हो रहा है, लोग समझते थे पैसा सब कुछ है, पैसा भगवान भी खरीद सकता है। लोगों ने देखा, चाहे कोई करोड़पति हो, चाहे कोई सड़क पे सोने वाला हो, जब वेव टू इंडिया में आई, जब ऑक्सीजन की कमी थी या जो भी एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स था, सब कुछ पैसा होते हुए भी घर वाला आँखों के सामने मर रहा था। उस टाइम पैसा कहाँ गया था? तो लोगों को वो जो ट्रॉमा आया उस टाइम ऑल ओवर इंडिया, लोगों के दिमाग में उसने काफी इंपैक्ट डाला। जो उस matrix, इस, इस matrix वाली जिंदगी में इस पैसे को, माया को सब कुछ मान के चल रहे थे, उन्होंने सोचा नहीं नहीं एक मिनट, हमारे पास सब कुछ था पर फिर भी हम अपने प्यार करने वाले को बचा नहीं पाए। तो क्या कुछ ऐसा है इस दुनिया में हमारे को ऑफर करने के लिए, या कोई ऐसा हायर पर्पस है जो हम आज तक समझ नहीं पाए? इसलिए 2020 के बाद भी नहीं, 2021 या जो 2022 की जो वेव टू जैसे जो आई थी पूरी, उसके बाद जो एक स्पिरिचुअल डायरेक्शन में खासतौर पे यूथ का जो इन्वॉल्वमेंट का जो इंटरेस्ट स्टार्ट हुआ है वो एक्सपोनेंशियल है।
हम्म राइट
और ये हमेशा हमेशा एक टाइम साइकिल के लास्ट में होता है, ये होता है, इसमें कोई सरप्राइजिंग बात नहीं है, इसमें कुछ नहीं है। दूसरा, आपने बोला कि अभी ऐसा लग रहा है कि जो राइटियसनेस वाली जो साइट है, जो धर्मा की साइट है, वो थोड़ा हार रही है।
मैं इसको एक मूवी के तरीके से मानता हूँ, जैसे एक तीन घंटे की मूवी होती है। स्टार्टिंग में कुछ समझ नहीं आता क्योंकि स्टार्टिंग स्टार्टिंग में स्टोरी का प्लॉट बन रहा होता है धीरे धीरे। लास्ट में भी राइटियसनेस वाली साइड जीतती है, मगर जो नेगेटिव साइड है, एक तो फ़र्स्ट उसको अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, सेकंड वो हारने से पहले जब लास्ट में विलन मर भी जाता है, उससे पहले जो, हालाँकि वो अपने लास्ट के एंड गोल तक ना पहुँचे, लेकिन उससे पहले वो कुछ डैमेज कर जाते हैं। अब वो डैमेज विलन अपने हिसाब से करता है या जो डायरेक्टर ने उसको स्क्रिप्ट में लिखा हुआ है दे के कि इतना करना है तुझे बस, उस हिसाब से करता है, वो उसी हिसाब से करेगा जो डायरेक्टर ने उसको दे रखा है।
उतना डायरेक्टर वाला।
अब प्रॉब्लम ये है, लोगों को दुनिया में जो सब दिखता है, Illuminati, Jesuits, Freemasons, Knights Templar, अरे ये क्या है, स्कल एंड बोन्स, बिल्डरबर्ग्स, उनको भगवान से भी ऊपर का दर्जा दे दिया कि वो हर चीज चाहे तो कर सकते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है।
राइट।
वो सोच रहे हैं उनकी जो हाथ में स्क्रिप्ट है from start to the end, जो सेंचुरीज ओल्ड उनके प्लान्स हैं, रोमन कैथोलिक चर्च के टाइम से भी नहीं, ब्रिटिश एम्पायर के टाइम से भी नहीं, रोमन एम्पायर के टाइम से भी नहीं, ग्रीक एम्पायर के टाइम से, उससे पहले पर्शियन एम्पायर, बेबीलोनियन एम्पायर, खास तौर से ग्रीक और रोमन एम्पायर के टाइम से जो उन लोगों के प्लान्स हैं, और खास तौर में जो उनके नाइनटीन्थ सेंचुरी और ट्वेंटियथ सेंचुरी में जो प्लान्स बने ड्यूरिंग द ब्रिटिश रूल, वो सोच रहे हैं अब वो उस स्क्रिप्ट को एज इट इज अपने हिसाब से एग्जीक्यूट कर रहे हैं और वो एग्जीक्यूट हो रही है।
हम्म हम्म। हम्म।
मगर उनकी स्क्रिप्ट, एक डायरेक्टर है उनके ऊपर जिसको हम भगवान कहते हैं, उसकी स्क्रिप्ट में उनकी स्क्रिप्ट एक सबस्क्रिप्ट है। एक कैरेक्टर को जैसे दे जाती है, लो हीरो तुम्हारी ये स्क्रिप्ट है, तुम्हारी ये है, तुम्हारी ये है, हर कैरेक्टर के पास उसके हाथ में उसकी स्क्रिप्ट होती है कि उसको क्या करना है किस टाइम पे।
राइट।
अब उनकी स्क्रिप्ट भगवान की स्क्रिप्ट में एक सबस्क्रिप्ट है। जब उनका काम खत्म होगा पता भी नहीं चलेगा, सर्कमस्टेंसेस वैसे बनेंगे, अपना प्रकृति नेचर वैसा काम करेगी और उनको उखाड़ के फेंक दिया जाएगा। क्योंकि आने वाले टाइम में जो एक एनर्जेटिक शिफ्ट हो रहा है, जिसको लोग एपोकलिप्स कहते हैं। अब एपोकलिप्स का लोगों के दिमाग में क्या उसका मीनिंग है?
हम्म
डूम्सडे। नहीं, अपोकलिप्स का मतलब है lifting of the veil, secrets will be hidden no more after that.
हम्म।
मतलब वो एनर्जी ही ऐसी होगी कि वो सीक्रेसी, Hatred, jealousy, power to self, इन सब चीजों के लिए कंड्यूसिव ही नहीं होगी। चीजों को सरफेस पे आना ही होगा, चाहे वो हाउस होल्ड के अंदर हो, अगर कोई छुप के मैरिटल अफेयर करता हो या छुप के पैसे रखता हो या कुछ भी करता हो विद इन द फैमिली, वो भी उभर के बाहर आएगा और एक मैक्रो स्केल पे भी सारी चीजें उभर के बाहर आएंगी जो इतनी सेंचुरीज ओल्ड सीक्रेट्स इन लोगों ने रखे हुए हैं, वो होना है।
राइट।
अब ये जो, इसलिए मैं लोगों को कहता हूं बुक्स पढ़ना, बहुत लोग कहते हैं ना जितनी ज्यादा बुक्स पढ़ोगे उतने सक्सेसफुल होगे, ये वाला सीईओ या ये वाला सीईओ इतनी बुक्स पढ़ता था, एक दिन में एक बुक खत्म करता था।
नहीं।
नहीं, मैंने पहले भी एक यूट्यूब वीडियो में बोला था, क्या पढ़ते हो उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है किसका पढ़ते हो, किस ऑथर ने वो लिखा है, उसका चेतना का लेवल कितना है।
राइट।
अगर उसकी चेतना का लेवल तुमसे भी नीचे है तो तुम क्या मिलेगा तुम्हें उससे, अपने से ऊपर का।
राइट।
अब इतना भी ऊपर ना हो कि तुम यहाँ पे तुम्हारी चेतना और तुम पढ़ रहे हो वेद व्यास की gita और बोल रहे हो मैंने तो पूरा उसको इंटरप्रेट कर दिया सही अपने तरीके से, जो अभी थाउजेंड से ज्यादा जो इंटरप्रिटेशन आती है मार्केट में, उसमें से नाइन्टी परसेंट इंटेलेक्चुअल्स हैं, डिग्री होल्डर्स हैं, हार्वर्ड के, स्टैनफोर्ड के, और सोचते हैं हमने तो इंटरप्रेट कर दिया अपने थ्री डायमेंशनल विजडम वाले माइंड से।
राइट। हम्म।
नहीं, तो इसलिए किसका ऐसे ही यूट्यूब वीडियोस, क्योंकि अब डिजिटल वर्ल्ड में हम जी रहे हैं तो बुक्स नहीं डिजिटल कंटेंट ज्यादा है, तो आप किसके वीडियोस देख रहे हो वो कोई आपको बता नहीं सकता, आपको डिसर्न करना है यू एज अ व्यूअर। अब कुछ लोग, क्योंकि जब आप रिसर्च करते हो एक्सटर्नल वर्ल्ड में, बुक्स पढ़ के, दूसरे को सुन के, तो वही जैसे मैंने पहले बताया था अनियन को जब, जब आप पील करते हो, हर लेयर पे आपको लगता है कि अब मुझे सच मिल गया, लेकिन जैसे ही वो आप वो वाली लेयर उतारते हो, अगली लेयर मिल जाती है, फिर, फिर रियलाइज होता है नहीं नहीं वो सच नहीं था, अब सच है। जब तक आप रूट पे नहीं चले जाते। और आपकी जो ईगो है वो आपको ये एहसास करवाती है कि अब जो मुझे पता है बस यही सच है। तो <clears throat> जब तक कोई इंसान अपने अंदर अंतर्मुखी होके एक लेवल पे इवॉल्व नहीं होगा, उसको मतलब उसकी भी गलती नहीं है, ही विल बी, वो एक भाव में चला जाएगा एक एक डायरेक्शन में। मतलब अगर कोई नेगेटिव किसी चीज के बारे में रिसर्च कर रहा है, वो नेगेटिविटी में ड्रेन ऑफ हो जाएगा, बहा ले जाएगी वो उसको, क्योंकि माइंड की वो स्टेट उस टाइम वैसी होती है, आप रिसर्च रात दिन वही कर रहे हो।
राइट।
जो पॉजिटिव सोचेगा वो पॉजिटिविटी में बह जाएगा।
पर जो अपने अंदर है स्थित, अपने हायर सेल्फ से जो अलाइंड है, अपने सेंट्रल, अपने सेंटर पॉइंट से, वो बहेगा नहीं इधर या उधर, वो अपने सेंटर में रहेगा। मतलब कुछ यूट्यूब यूट्यूबर्स ऐसे बोलते थे 2020 के बाद कि अब तो बस हम ज़ॉम्बी बनने वाले हैं, ये जिसने ले लिया बस अब तो ज़ॉम्बी। छह महीने का टाइम दिया था, फिर एक साल का टाइम दिया, फिर कहा इतने लोग मरने वाले हैं, अब तो इतना टाइम हो गया ना। तो जो लिसनर्स हैं उनको क्वेश्चन पूछना चाहिए, सर आपने पहले छह महीने बोला था, फिर आपने एक साल बोला था, क्या आप डरा रहे थे, किस किस बेसिस पे बोल रहे थे?
हम्म।
कुछ ओवर ओवर ऑप्टिमिस्टिक हैं, ये स्मूथ बहुत ट्रांजिशन या ये स्मूथ या जो भी पिक्चर है उनके दिमाग में ट्रांजिशन की, ये बहुत स्मूथ होगा और हम लाइट बॉडी में बदल जाएंगे।
हम्म। हम्म।
नहीं नहीं नहीं, ये कोई ये कोई हॉलीवुड मूवी नहीं है, सब कुछ यही होना है, ना ओवर नेगेटिव होना है ना ओवर पॉजिटिव होना है, सब कुछ यही है। एक मूवी की तरह है, जैसे आप एक मूवी देखते हैं उसमें अच्छे हैप्पी पार्ट भी होता है, उसमें सैड पार्ट भी होता है, वो सब यहीं पर होगा।
हम्म।
अब कुछ लोग कहते हैं कि सर जब आप कहते हो we are made in the image of God, हम भगवान का ही वो एक अंश है अलग आया हुआ, तो भगवान ऐसा कैसे चाह सकता है कि हमें सफरिंग हो? इसका आंसर ये है, आने वाले टाइम में भी सफरिंग होगी। वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे भी हुई थी, वर्ल्ड वॉर वन के टाइम पे भी हुई थी, रोमन एम्पायर ने जो अत्याचार किए थे उस टाइम पे भी हुआ था। मतलब ह्यूमन काइंड ने, मैनकाइंड ने इतना कुछ देखा है अपनी एग्जिस्टेंस के बाद, but we came on the top.
हम्म। हम्म।
अब वो सफरिंग क्यों? भगवान का सफरिंग से कोई लेना देना नहीं है, मैंने बताया।
हम्म।
हम एक आत्मा है जो वहां से अलग होके आई है भगवान से, परम ब्रह्म से एक छोटा सा टुकड़ा, एक वाटर ड्रॉपलेट ओशन से अलग होके आ रखा है।
हम्म।
अब हम, भगवान ने हमें नहीं कहा था कि अज्ञानता में डूब के पतन में इस दुनिया को अपना मान के, जिसको भोगने के लिए हमें, हम आए हैं, इसको अपना मान के ऊपर जो तीन अज्ञानता की कवरिंग हमने चढ़ा दी है, कारण शरीर, सूक्ष्म शरीर और स्थूल शरीर की, वो हमें सफरिंग करवाता है।
हम्म। हम्म।
आत्मा सफर नहीं करती। आप कुछ अच्छा खाना खाते हैं, कहते हैं आ, आत्मा तृप्त हो गई। नहीं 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 नहीं, आत्मा ना तृप्त होती है ना सफरिंग करती है, आत्मा बस एक ऑब्जर्वर है।
राइट।
भगवान परंपरा प्रकृति में जो रहते हैं वहां पे तीन गुण नहीं है, मतलब वहां पे केवल सतोगुण है।
निर्गुण।
मतलब वहां पे, हाँ, मतलब परा प्रकृति में जो भगवान जिसको हम परम ब्रह्म कहते हैं, वहां पे तीन गुण का खेल नहीं चल रहा है, सतगुण, रजोगुण, तमोगुण का खेल नहीं चल रहा है।
और निर्गुण। हम्म। हम्म। या निर या that is Nirgun state.
हाँ, और इसलिए वहां पे समानता है, नो चेंज।
हम्म।
अब वहां पे तो फिर वो सफरिंग है ही नहीं।
अपरा प्रकृति में अपने कर्मों के हिसाब से अपने ऊपर जो कूड़ा है, जो बैगेज हमने चढ़ा रखा है, हमें उसके हिसाब से सफरिंग महसूस होती है। किसी को सफरिंग महसूस होती है, किसी को एक्सटेसी महसूस होती है।
Illusion.
वो हर एक इंडिविजुअल सोल ने अपने कर्मों के हिसाब से अपने ऊपर वो शीट्स ऑफ़ इग्नोरेंस चढ़ा रखी है। तो ऊपर वाले के हिसाब ऊपर वाला आपको सफरिंग नहीं करवा रहा है। आपने अपना because of your cumulative actions over your past so many lives आपको लग रहा है कि आप सफ़र कर रहे हैं। किसी को सेम सर्कमस्टेंसेस में एक्सटेसी फील होती है। तो ये इस टाइम पे होगा। अब आपके आगे वाले क्वेश्चंस में हम इन डिटेल भी इवेंट्स को डिस्कस करेंगे। मगर बस मैं ये बता दूँ, हालाँकि राइटियस साइड हारते हुए या किसी तरीके से दिख रही है, मगर अभी वो जो स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करने का जो टाइम है, अभी वो नेगेटिव कैरेक्टर का टाइम है। तो पॉजिटिव कैरेक्टर तब तक नहीं आएगा जब तक जब तक डायरेक्टर उसको अब नहीं बोलेगा लाइट कैमरा एक्शन लेकिन पीछे बैकग्राउंड पूरा बना हुआ है और फ़िज़िकल वर्ल्ड में आपको चाहे ना दिख रहा हो, मगर जो ऊपर की के जो की जो डिमेंशन हैं, वहाँ पे काम पहले से स्टार्ट हो चुका है।
Anti hero. Right.
और हमें सारी हेल्प हमें हमारे डिस्पोजल पे है। बस उसको कौन यूज़ करेगा?
But this is the time for the false god, right?
Correct
Okay. तो जैसा कि आपने अभी पॉइंट छेड़ा था 2025 से 2030 मेरे ख्याल से यही समय है जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं कि जो एविल साइड का रिप्रेजेंटेटिव है he'll come and he'll take total control of everything.
Representative से आपका क्या जैसे बहुत सारे लोग एक bible को मिस इंटरप्रेट करते हैं एंटी क्राइस्ट आएगा या Quran को मिस इंटरप्रेट करते हैं, दज्जाल आएगा, एक पर्सन आएगा कहीं से। नहीं नहीं नहीं, मैं वो नहीं कह रहा।
Yeah. So the, my question is, like with CV19
या, या।
or with 19, people came to know that everybody can be stopped with one order. Whole entire world can be stopped in the name of some small creature. तो क्या यही उस चीज की रिप्रेजेंटेशन है या फिर एक फिजिकल फॉर्म में एंटी हीरो सामने आएगा?
नहीं, फ़िज़िकल फॉर्म में कोई एक एंटिटी सामने नहीं आएगी। ये सब लोग मिस इंटरप्रेट करते हैं। जब मैं बाई आगे, जैसे मैंने बताया अभी तो नहीं बट नेक्स्ट ईयर में भी जब मैं bible और gita का जब इंटरप्रिटेशन स्टार्ट करूँगा, क्योंकि इस साल मैं वो सारे वीडियोस बनाने चाहता हूँ जो मेरे दिमाग में है, फिर वो खत्म करके जब मैं इंटरप्रिटेशन स्टार्ट करूँगा तब लोगों के सामने आएगा अच्छा ये सारी चीजें भी होती थी, और तब जो अब जो इंटरप्रेट करते हैं दे विल बी एक्सपोज्ड, क्योंकि सच जैसे कहते हैं सील हो रखा है, मतलब जब तक राइट टाइम नहीं आएगा वो सील खुलेगी नहीं और वो सच लोगों के सामने आएगा नहीं।
हम्म। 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 राइट। हम्म। हम्म।
बहुत सारे सेल्फ रियलाइज सोल्स ने वो चीजें बताई, पर वो एक वजह से वो इतनी डिटेल में नहीं बताते सेल्फ रियलाइज सोल्स, क्योंकि वो चाहते हैं जो करता है, जो योगी है, जो करने वाला है, वो खुद उन परतों को उठ हटाए, खोले।
हम्म। खोले, हटाए।
वो एक लेवल तक बताते हैं। मैं उस लेवल से एक लेवल और अंदर तक आपको कोशिश करूँगा, पर वो नेक्स्ट ईयर होगा।
हम्म।
पर अभी मैं ये बता देता हूँ कि कोई एक एंटिटी नहीं आएगी।
हम्म। हम्म।
मेरा एक, अ, चार पांच घंटे का एक जो वीडियो मैंने डाला था, अ, डिटेल्ड, हाँ, उसमें जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो हेड है क्लॉस श्वाब,
हम्म। इवेंट्स। हम्म। राइट, मोटू।
वो साफ, वो साफ अब, अब ये लोग डरते भी नहीं है, वो साफ उन्होंने 2015 नवंबर 2015, 2015 के इंटरव्यू में बोल रहे हैं, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन 1.0 आया, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन 2.0 आया, थर्ड इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आया, पर अब हम जी रहे हैं within, we are in the middle of fourth industrial revolution.
हाँ। हम्म। Two point and four. Right.
और पहले के तीन इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन में क्या था, ह्यूमन बींग्स क्या करते थे वो चेंज हुआ, कैसे वो प्रोडक्टिव हुए।
हम्म। हम्म।
But fourth industrial revolution will not change what we do, will change us, मतलब it will change human beings.
Hmm. Hmm. You will own nothing and you will be happy.
Yes, पर वो कह रहे हैं
<laughs>
हम चेंज हो जाएँगे, हम कैसे काम करते हैं वो नहीं, हमारी प्रोडक्टिविटी चेंज नहीं, हम चेंज हो जाएँगे एज अ ह्यूमन बीइंग। एक लिटरल जिस चीज को टेक्निकली बायोलॉजिकली ह्यूमन बोला जाता है वो चेंज हो जाएगा।
The difference of this fourth uh, industrial revolution is it doesn't change what you are doing. It changes you. If you take a genetic editing, uh, just as an example, it's you who are changed.
Right. Yeah. Yeah.
And of course, this has a big impact on your identity.
Yeah. And offer certain kinds of possibilities that have to be careful about. You know, when you began to when you began to do that kind of gene editing, some people worry that you are changing what it means to be human. You are changing what it means to be human. You are changing what it means to be human.
Hmm.
वो चेंज कैसे होगा? तो डॉक्टर युवल नोआ हरारी जो उन्हीं के अंडर काम करता है एज अ सेक्रेटरी,
Hmm. Hmm.
उन्होंने, उसने क्या बोला इंटरव्यू में कि human beings no more have free will. अब हमारे वो अंदर कहते हैं, साफ है, साफ बोल रहे हैं वो कि वो एक कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्शियसनेस या सोल या स्पिरिट और free will, that era is over.
हम्म।
Now human beings are hackable animals.
Just like the matrix.
Humans are now hackable animals. You know, the, the whole idea that humans have, you know, this, they, they have this soul or spirit and they have free will and nobody knows what's happening inside me. So whatever I choose, whether in the election or whether in the supermarket, this is my free will, that's over. Free will, that's over.
That's over.
Over. Today, we have the technology to hack human beings on a massive scale. Yeah, I mean, everything is being digitalized. Everything is being monitored. In this time of crisis, you have to follow science. It's often said that you should never allow a good crisis to go to waste, because a crisis is an opportunity to also do re- good reforms that in normal times people will never agree to. But in a crisis, you see, we have no chance. So, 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 so let's do it. Surveillance, people could look back in 100 years and identify the coronavirus epidemic as the moment when a new regime of surveillance took over, especially surveillance under the skin, which I think is maybe the most important development of the 21st century, is this ability to hack human beings, to go under the skin, collect biometric data, analyze it, and understand people better than they understand themselves. This, I believe, is maybe the most important event of the 21st century. By hacking organisms, elites may gain the power to re-engineer the future of life itself. Because once you can hack something, you can usually also engineer it.
Natural selection is replaced by intelligent design. The era of inorganic life is now beginning.
In the coming decades, AI and biotechnology will give us godlike abilities to re-engineer life and even to create completely new life forms. We are about to enter a new era of inorganic life shaped by intelligent design. Our intelligent design. Our intelligent design. Our intelligent design.
अब अभी तक क्या था, जैसे हर, हर, हर किसी को पता है कि अगर किसी के पास कोई मोबाइल फोन है या पीसी है या घर में टीवी रखा हुआ है, अगर वो टीवी स्विच ऑफ भी है, अगर आपका फोन स्विच ऑफ भी है, आप क्या किसी से बात करते थे, क्या करते थे, वो सब एनएसए के पास जाता था, नेशनल Surveillance agency US में।
Right. Right.
पर अभी तक क्या था, वो ओवर योर स्किन गैजेट्स थे। अगर आपने वो गैजेट किसी और कमरे में रख दिया, बिल्डिंग में रख दिया, अब वो आपको track,
They are not listening you. Hmm.
मगर उनको कुछ ऐसा करना था कि वो आपके ट्वेंटी फोर बाई सेवन आपको ट्रैक कर पाए। तो उन्होंने कैसे आपको हैक किया? कुछ उनको ऐसा चाहिए था कि वो आपके स्किन के अंदर तक चले जाएं। They wanted to go under your skin,
Hmm. Hmm.
और वो उन्होंने प्रॉब्लम बनाई, लोगों ने रिएक्शन दिया, और जो वो चाहते थे उन्होंने एज अ सोल्यूशन लोगों के सामने रख दिया, और लोग लाइन में खड़े खड़े होके खड़े होके लिया लोगों ने। वही प्रॉब्लम रिएक्शन सॉल्यूशन, प्रॉब्लम बनाओ, लोग रिएक्ट करेंगे एक तरीके से, उनको फिर जो आप चाहते थे वो सोल्यूशन दे दो।
Right. Misty juice.
इसीलिए वो कहते हैं कि let no problem go to waste. Her problem का बेस्ट जो वो अपने एजेंडा के लिए जो चाहते हैं उसका यूज किया जाए।
Hmm.
तो वो हुआ। और ये स्टार्ट इसलिए है इस पूरे एजेंडा का। अच्छा, मैं कभी-कभी कुछ चीजें जो मुझे दिखती हैं मैं बता देता हूं, कुछ चीजें क्योंकि मैंने इतना एक्सटेंसिव रिसर्च किया हुआ है, इनका कोई भी इवेंट रैंडम नहीं होता।
Hmm.
मैं जब बताता हूं अच्छा अब ये होने वाला है और वो चीज होती है, तो वो इसलिए क्यों एक फ्लो ऑफ इवेंट्स मुझे पता है।
Hmm.
इनका जो गेम है वो हमेशा फ्लो ऑफ इवेंट्स है, चेन है। अगर ये होगा फिर ये होगा, ये होगा फिर ये होगा, ये होगा तब ये होगा, ये होगा तब ये होगा। अगर ये वाला इवेंट नहीं हुआ तो बात के नहीं हो सकते।
Hmm.
जब ये होगा तभी उसका मतलब है अब ये होने वाला है।
Hmm.
It's a chain of events.
Right.
तो सबसे पहले उनको कुछ ऐसा करना था कि वो हम अंडर द स्किन जाके हमें as a human being control कर पाए, हमारे इमोशंस, हमारा माइंड, हमारा फ्रेम ऑफ एग्जिस्टेंस, सब कुछ।
Thoughts.
हम पॉजिटिव सोचते हैं, नेगेटिव सोचते हैं, हम डिप्रेस्ड रहते हैं या इलेटेड रहते हैं, हम ब्लिसफुल रहते हैं या डिप्रेस सैड रहते हैं, वो सब।
Hmm.
और वो हमारा पूरा बॉडी एक मोबाइल फोन की तरह एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस है।
Hmm.
उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस को आप फ्रिक्वेंसी से मॉड्यूलेट कर सकते हो।
Right.
आपको इस इंसान को क्या करना है आप वो सब कर सकते हो।
Hmm.
अब वो हालांकि रिसर्च उन्होंने बहुत पहले कर ली थी, बहुत साल पहले आपने सुना होगा कि बहुत लोगों को खास तौर से यूएस वगैरह में, क्योंकि ये सारी जो रिसर्च है ये यूएस या अफ्रीका में करते हैं, क्योंकि वो इतने डम डाउन, यूएस में इतने डम डाउन है कि उनको पता नहीं चलता, और अफ्रीका में वो बेचारे इतने गरीब हैं कि वो कुछ उनकी कोई न्यूज़ बाहर नहीं आती, और वहाँ लॉस, एक वैल्यू ऑफ लाइफ बहुत कम है अफ्रीका में।
Hmm. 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 Hmm.
तो कुछ साल पहले आपको दिखा होगा यूएस में एक न्यूज आती थी कि हम की साउंड आती है, धरती के नीचे से। समझ नहीं आता था कहाँ से आती है, पर आती है।
हम्म। हम्म।
केंटकी और कुछ स्टेट्स में आती थी और वो कॉन्टिन्यूस आती थी कुछ कुछ हफ्तों तक। अब वही है ना, यूट्यूबर्स और ये ज्ञानी अपने आप आ जाते हैं। किसने कहा नहीं नहीं अब देखो पोल शिफ्ट होने वाला है, धरती रो रही है, कोई कुछ कोई कुछ। अब वो क्या था, वो एक बहुत बड़े लेवल पे एक एक्सपेरिमेंट था कि साउंड वेव से ह्यूमन इमोशंस को कैसे कंट्रोल किया जाता है।
हम्म।
वो साउंड वेव्स थी
राइट।
और वो देखा गया जब वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी में उस सिटी की साउंड वेव्स को चेंज कर रहे थे तो या तो क्राइम बहुत बढ़ जा रहा था या डिप्रेशन बहुत बढ़ जा रहा था, सुइसाइड्स बढ़ रहे थे, या इतना अच्छा हो रहा था कि ना कोई ना, ना कि क्राइम भी कम हो रहा था, सुइसाइड रेट भी कम हो रहे थे और सब हैप्पीली रह रहे थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो सब कुछ फ्रीक्वेंसी से माइंड लोगों का चेंज करके वो एक एक्सपेरिमेंट था।
हम्म। हम्म हम्म
यही इन्होंने यूएस डिप्लोमेट्स के साथ किया, अपनी यूएस एम्बेसी के जो स्टाफ था क्यूबा में कुछ साल पहले।
हम्म हम्म
अब उनको किसी को कंकशन हो गया, किसी को कुछ प्रॉब्लम हुई, फिर उन्होंने क्यूबा के ऊपर इल्जाम लगा दिया कि तुमने साउंड अटैक किया है, साउंड वेव अटैक किया है हमारे डिप्लोमेट्स पे। पर वो अपना ही एक्सपेरिमेंट खुद करते हैं।
हम्म,
पर प्रॉब्लम उसमें ये थी कि अभी वो एक सिटी लेवल या टाउन लेवल या बड़े उस पे कर रहे थे, तो जब वो कुछ फ्रीक्वेंसी या कुछ चेंज करते थे तो वहां की पूरी पॉपुलेस जो थी, पूरी पॉपुलेशन जो थी, उनके ऊपर एक साथ होता था वो इफेक्ट।
हाँ।
उनको ये नहीं करना था। वो चाहते हैं कि एक एक इंसान को इंडिविजुअली कंट्रोल कर पाए।
राइट।
एक एक इंसान तक कैसे पहुंच सकते हैं? वो तब पहुंच सकते हैं, भाई देखो मैंने बताया हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस हैं,
हम्म।
राइट। अब अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिवाइस हैं, मतलब मोबाइल फोन हम हैं,
हम्म।
उनको बस क्या करना था, हर मोबाइल फोन में, मतलब हर हम हमारी बॉडी में, अगर हम हर हर किसी की बॉडी एक मोबाइल फोन है,
मोबाइल फोन है,
उनको हर मोबाइल फोन में एक सिम कार्ड डालना था बस।
हाँ।
भाई अगर सिम कार्ड होगा तभी तो कैरियर, आपका जो भी कैरियर है, चाहे वो जियो है, चाहे वो वोडाफोन है, चाहे वो जो भी है, एयरटेल है,
हम्म, वो कनेक्ट कर पाएगा।
वो एक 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 सिटी में अगर एयरटेल के मान लो दस लाख सब्सक्राइबर भी हो, एक एक सब्सक्राइबर को इंडिविजुअली कंट्रोल कर सकता है। इस पैसे नहीं दिए, इसका ये सर्विस खत्म कर दो, इसका ये खत्म खत्म कर दो, इसका ये खत्म कर दो, because of SIM card.
हम्म हम्म हम्म। hmm हम्म
अब उनको कुछ ऐसा करना था कि वो हमारी स्किन के अंदर जाके वो सिम कार्ड अपना डाल पाए,
हम्म।
जिससे वो एक एक इंडिविजुअल को कंट्रोल कर पाए।
क्या यही मार्क ऑफ द बीस्ट है?
वो में हम आगे आते हैं। तो अब वो उन्होंने हमारी बॉडी के अंदर एक प्रॉब्लम क्रिएट करके वो डाला।
हम्म।
अब उसके अंदर मैं बताता हूं, जो हालांकि मिस्ट्री जूस टर्म भी मैंने ही कॉइन किया था और एक जीओ के बारे में भी मैंने ही सबसे पहले शायद शायद मैंने ही बताया था, अगर नहीं बताया हाँ, तो वो जो जीओ है, एक वाइल के अंदर जो लिक्विड होता है उसके अंदर जो जीओ की कॉन्सेंट्रेशन है
हम्म हम्म। ग्रेफाइन ऑक्साइड।
ग्राफीन ऑक्साइड तो जो जी जियो की जो कॉन्सेंट्रेशन है वो जैसे ही हमारे शरीर में जाता है ग्राफीन
हाँ हाँ। हाँ।
क्योंकि जो 5G के जो बैंड्स हैं 5G millimetre waves पे काम करता है।
हम्म।
एक ग्राफीन ही एक ऐसा सब्सटेंस है जो जब उसको 5G की जो वेव का जो बैंड है उस पे जब ग्राफीन को एक्सपोज किया जाता है it behaves in different manner
हम्म।
और वो एक ऑटोमेटिक सर्किटरी बना देता है। अब जब वो हमारी बॉडी में गया, हमारे ब्लड स्ट्रीम से मिला, उसने ऑटोमेटिक सर्किटरी बनाई हमारी बॉडी में। मतलब जैसे एक सिम कार्ड होता है, सिम कार्ड के अंदर चिप होता है, वो ऐसी सर्किटरी थी कि वो जो मोबाइल फोन है, पहले तो इसके साथ मैप हो सके।
हाँ।
भाई अगर सिम कार्ड को आपने सिम कार्ड डाल दिया, अगर आपका मोबाइल फोन उसको डिटेक्ट ही नहीं कर रहा तो क्या फायदा।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
तो पहले तो वो जो डाला वो इस तरीके से सर्किटरी बननी चाहिए कि हमारी ब्लड स्ट्रीम्स, हमारा बॉडी उसको एक्सेप्ट करे और उसको डिटेक्ट करे।
हम्म।
उसके बाद जब वो 5G millimetre waves या जो भी उसको एक्सपोज करेंगे तो वो जो बिहेवियर वो चाहते हैं शो करना वो करे, और इससे हमारी बॉडी का इमोशंस और हर चीज को वो कंट्रोल कर सकते हैं।
राइट। हम्म हम्म।
अब प्रॉब्लम ये आ रही थी कि जो मिलीमीटर वेव्स,
हार्ट अटैक का लिंक, हार्ट अटैक्स का लिंक भी इसी से है।
हाँ, अब प्रॉब्लम ये आ रही थी कि जो मिलीमीटर वेव्स होती हैं, अब मान लो मैं आपकी बहुत प्रॉक्सिमिटी में हूँ, आप अपने ऑफिस में गए, वहाँ दस लोग आप साथ बैठे हो, अब वो दस लोगों का वो एक वो, वो इंटरफेयर करेगा एक दूसरे से,
हम्म। हम्म।
जो फ्रीक्वेंसीज हैं, वेव्स हैं, उन्होंने हमारे माइंड में एक अनकॉन्शियस, एक सबकॉन्शियस में एक हमें ट्रेनिंग दी लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग।
ओके। हम्म। हम्म।
अब वो
जिससे कि वो अलग अलग सबके साथ वो सर्किट बिल्ड कर सके,
एक एक मोबाइल फोन को सेपरेटली वो मॉनिटर करके कंट्रोल कर सके।
अलग से वो ऊपर से मतलब वो देख सके कि ये अलग है, ये अलग है, ये ये डिटेक्ट कर सके।
मतलब हम मतलब अगर दो अगर दो मोबाइल फोन बिल्कुल पास आ जाएँगे तो वो इंटरफेयर करते हैं एक दूसरे से, उनकी वेव्स वगैरह,
Right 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 right.
तो उनको अलग अलग करने के लिए हमें बोला गया सोशल डिस्टेंसिंग। तो ये सारी चीजें धीरे, और अभी ये कुछ कुछ खत्म नहीं हुआ है, अभी पहले एक बस प्रिपरेटरी फेज था जिसको ट्रेनिंग कहते हैं।
पहले सैटनाइज, फिर उसके बाद अलग कर दो, और फिर उसके बाद चुप करा दो।
<laughs> नहीं, इसका तो एक सेपरेट,
यही तीन चीज तो बोली थी, यही तीन चीज बोली थी कि ये करो।
हाँ या तो मतलब
तो
इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन 4.0 है क्या? फिर से उसी बात पे आते हैं। It will not change the way you do things, it will change you. मतलब उनका एंड गोल क्या है? अभी तो स्टार्ट हुआ है, धीरे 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 उनका जो एंड गोल है to merge humans with machines.
Terminator की बात कर रहे हो क्या आप?
बिल्कुल उस तरीके से नहीं, हाँ, बट टू मर्ज मतलब हमारा जो एक डीएनए, डीएनए को कहते हैं गॉड कोड, डिवाइन कोड।
हाँ, गॉड। हम्म।
ग्रेग ब्रैडन की एक बहुत अच्छी किताब भी है जो मैं रिकमेंड करता हूँ, द गॉड कोड, बहुत पहले लिखी थी उन्होंने, अराउंड 2000 समथिंग, 2008 और 7।
हम्म।
जैसे C, C plus plus, Java programmers होते हैं, अपना बहुत बड़ा कोड लिखते हैं, ऐसे भगवान ने कोड लिखा हुआ है हमारे अंदर,
राइट।
उसमें लॉक्स हैं। जैसे आप मोबाइल गेम खेलते हो, पहला लेवल खुला होता है, जब तक पहला लेवल पार नहीं करोगे दूसरा अनलॉक नहीं होगा, फिर तीसरा अनलॉक नहीं होगा। तो वो है, जैसे आप योग में अंदर अंदर जाएँगे आपके लेवल्स अनलॉक होंगे। अब कुछ अगर उसमें कोड ही तोड़ दिया जाए, मतलब आपका वो जो कनेक्शन है वहाँ से वो एंटीना ही कट कर दिया जाए, तो आपके अंदर वो जो डिविनिटी थी, जो कहते थे you are made in the image of God, अब वो नहीं है।
हम्म।
मगर हमारा भी जो, भी जो शरीर भगवान ने बनाया है, ये भी कोई कागज की कश्ती नहीं है, कागज का टुकड़ा नहीं
हाँ, we can break all, all the barriers, right?
है। तो हमारे शरीर में भी एक ऐसी चीज होती है जिसको हम ग्लूटाथियोन कहते हैं,
क्या क्या क्या?
जिसको हम ग्लूटाथियोन कहते हैं। हमारी बॉडी में एक सब्सटेंस होता है, उसका ये होता है पर्पस, जो भी हमारी बॉडी में कुछ पॉइजनस कुछ जाता है उसको हमारे शरीर से निकालता है।
ओके। हम्म।
टाइम लगता है पर वो निकाल देता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जो एक वाइल में, हालाँकि हर कंट्री का एक लिक्विड की एक वाइल, एक, एक वाइल में जो लिक्विड होता है उसमें जो जियो का कॉन्सेंट्रेशन है वो हर कंट्री में अलग-अलग है, कहीं स्ट्रांग कहीं थोड़ा कम।
हम्म।
पर जो मैंने इंडिया के हिसाब से जो मैंने रिसर्च किया था काफी पहले, अभी तो डेढ़ एक साल हो गया शायद,
हम्म।
तो उसके हिसाब से जो हमारी बॉडी में वो सब्सटेंस है वो 9 से 12 महीने में उस चीज को आपके शरीर से बाहर निकाल देगा
ऑटोमेटिकली,
ऑटोमेटिकली, धीरे धीरे। अब कुछ लोग
अनटिल अनलेस कि वो नया ना दे दे।
राइट, अब कुछ लोग इसको मिस इंटरप्रेट भी करते हैं और कहीं कहीं और सुन लेते हैं या किसी से पूछते हैं, अच्छा ये ऐसा कह रहे हैं, मतलब चेक करवाते हैं, वेरीफाई, अच्छा ये ऐसे बोल रहे हैं, फिर वहाँ से ले आएँगे एक्सप्लेनेशन, सर ये देखो ये एक्सप्लेनेशन, अब आप क्या, I don't have to say anything. आपको जिसको सुनना है सुनो, जिसको नहीं सुनना है मत सुनो, अगर सुन रहे हो तो फिर बिलीव इट।
हम्म।
और ये जो बाहर निकाल देता है बॉडी से, इसमें और डिटॉक्स में बहुत अंतर है। मैंने डिटॉक्स नाम का कभी वर्ड यूज नहीं किया और ना मैं कभी करूँगा।
हम्म। हम्म।
मैं बस इतना कह रहा हूँ, उसका अफेक्ट नेक्स्ट टू नेग्लिजिबल हो जाता है। मतलब वो सिम कार्ड जब आपका, मान लो, वैसे तो सिम कार्ड वीक होता नहीं है, मान लो कि सिम कार्ड इतना वीक हो जाए तो पकड़ नहीं पा रहा है।
अगर यूज ना करें तो सिम कार्ड यूज ना करें, तीन महीने के अंदर कंपनी बंद कर देती है। तो यहाँ पे बॉडी नौ से बारह महीने के अंदर इसको निकाल देगी, राइट?
हाँ हाँ, और इमेजिन करो कि वो सिम कार्ड जो है वो वीक हो गया है कि वो सिग्नल तो उतने ही है अवेलेबल, पर वो उसको खींच नहीं पा रहा, पकड़ नहीं पा रहा। अब उनका काम उससे नहीं बनेगा क्योंकि उनको तो वो सब कुछ करना है आपकी बॉडी के साथ।
हम्म।
तो कुछ ऐसा करेंगे, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया था ये एक बार या दो बार या जो आपकी गवर्नमेंट आपको बोल रही है उसमें खत्म नहीं होने वाला।
हम्म,
ये पूरा चलने दो, पूरा सब कुछ सर्कस चलने दो। जब लास्ट में जब डस्ट सेटल होगा तब यही होगा कि एक साल में आपको एक बार लेना है और आपको बोला जाएगा कि नए नए वीज आ रहे हैं, नए नए आ रहे हैं, हर बार एक बार में लेना है।
हाँ। आते आते रहेंगे।
जैसे विंडोज अपने पैचेस निकालती है, आपने ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर दिया, इसका मतलब काम खत्म नहीं, वो हर second Tuesday of of a month patches निकालता है।
हम्म हम्म हम्म। update करना पड़ेगा आपको।
हाँ, तो वो पैच आपको डालना पड़ेगा। तो मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया था दो बार में नहीं रुकेगा। अभी वही हो रहा है, अभी थर्ड बार आएगा, फिर फोर्थ आएगा, फिर फिफ्थ आएगा, धीरे धीरे।
हम्म
अब ये तो चलता रहेगा साथ में, जो बाकी इवेंट्स हैं वो अलग अलग एक के बाद एक के बाद एक चेन ऑफ इवेंट स्टार्ट होंगे।
हम्म। राइट।
जैसे यूक्रेन रशिया वॉर स्टार्ट हुआ,
हाँ।
अब
फूड क्राइसिस।
स्टेज, विलियम शेक्सपियर ने कहा था this world is a stage, तो सबके सामने पुतिन और बाइडेन लड़ रहे हैं, पुतिन और यूरोप लड़ रहे हैं, वो सब है एक, पर पर्दे के पीछे एक एजेंडा है, एजेंडा है बस उसको फ्रूशन में लाना है।
हाँ। कुछ और चल रहा है। हाँ। हाँ।
इसकी वजह से अभी food crisis, energy crisis kick in हुआ है।
हम्म।
अभी तो कुछ देखा नहीं लोगों ने, अभी देखना इस साल 2023 की अब जो समर्स और फॉल ऑटम के बाद जो विंटर्स आएंगी और जो अगले साल आएंगी, it will go on exponentially rising, जो क्राइसिस होगा।
हाँ। राइट। वेव।
एक टाइम आएगा लास्ट में, एक टाइम आएगा लास्ट में पैसे होंगे पर खाने को नहीं होगा,
हम्म। हम्म।
और ये सब आर्टिफिशियली क्रिएटेड, सब आर्टिफिशियली क्रिएटेड।
राइट। हम्म हम्म हम्म,
वाइल्ड फायर्स जो हमेशा ऑस्ट्रेलिया, कैलिफोर्निया, इधर उधर वाइल्ड फायर्स लगती हैं समर में, ग्लोबल वार्मिंग के नाम पे, क्लाइमेट चेंज के नाम पे, वो जो मैन मेड होती है उसमें से 90%
हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
वो और ज्यादा बढ़ेंगी। उससे दो चीज होंगी, एक तो ये अब जो ग्लोबल क्लाइमेक्स का जो इनका एक एजेंडा है उसको और पुश मिलेगा, अभी नहीं किया तो बस सब मर रहे हैं, कल मर जाएंगे सब अगर आज नहीं किया, आज ये लॉ पास नहीं किए,
एजेंडा पूरा हो। हम्म। एटीन ग्लोबल, राइट।
हाँ आज ये कार्बन टैक्स नहीं लाया, कब बिल पास नहीं किया, ये नहीं किया, वो नहीं किया, तो वो सर पे चढ़ के ना कि अभी कर दो वरना सब मर जाएंगे।
हम्म।
हर चीज में ये होता है अभी करो या मर जाएंगे,
हम्म।
क्योंकि वो जो डेथ है, क्योंकि जो फियर ऑफ डेथ है, उस जैसा, उस जैसा फियर एक ह्यूमन बीइंग के लिए नहीं होता।
ये कर लो नहीं तो मर जाओगे। वो सबसे बड़ा। राइट।
Fear of unknown, तो इसलिए ये वी क्या था? अननोन थिंग है भाई, पता नहीं पर मर जाओगे ये नहीं लिया तो। अच्छा अच्छा मर जाएँगे, चलो ले लो।
हम्म।
तो हर चीज में डेथ, डेथ, डेथ को बीच में लाते हैं।
बट फोर्स भी तो, फोर्स यहाँ पे फ्री विल नहीं चली, ये फोर्स भी तो किया गया है। मतलब अनकॉन्शियस लोगों को जिनको पता ही नहीं है कुछ भी, उनके साथ तो बिल्कुल ही जबरदस्ती वाला। तो क्या मतलब उनकी फ्री, वो जानते नहीं थे तो चल ठीक है, जो टीवी पे बोल रहे हैं भाई सब कुछ ठीक है, तो वो कैसे समझे इस चीज को, उसके तो ऊपर से जा रही है सब चीज।
जिस इसीलिए कहते हैं जब ये पीरियड ऑफ चेंज आता है, जो सोल्स रेडी हैं उन्हीं को ये नॉलेज मिलती है।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसा नहीं है जिन सोल्स को पता नहीं होगा उनको कभी इस जन्म में पहले या पिछले जन्म में या उससे पहले कभी भी कोई ऐसा कुछ मिला होगा कि हाँ जिससे अगर वो उस डायरेक्शन में जाते तो वो इवॉल्व हो सकते थे, उनको ये सब पता हो सकता था, उन्होंने उस चीज को इग्नोर कर दिया।
इग्नोर कर दिया।
फॉर एग्जाम्पल, कल को कोई अननोन पर्सन जिसको इस चीज के बारे में कुछ ना पता हो, वो बाय चांस यूट्यूब में कोई म्यूजिक वीडियो या कुछ देखते देखते आशीष पुनिया जी के चैनल बाय चांस रिकमेंडेशन में आया, उन्होंने देखा और देख के ये चीज देखी, ये वाला वीडियो देखा और देख के इग्नोर कर दिया।
हम्म। हम्म।
वो उनकी फ्री विल है।
या राइट।
तो अपनी फ्री विल कैसे किसने एक्सरसाइज करी वो उसके ऊपर है। मगर सोल को इवॉल्व करने के लिए यूनिवर्स मौके देता रहता है। अब आपने वो चीज ली या नहीं ली, या आप दूसरे, एक दूसरी सड़क पे चले गए, दूसरी डेस्टिनेशन पे चले गए, वो डेस्टिनेशन भी फिर आपकी अलग है, दूसरे सिटी में पहुँच जाओगे, दूसरी कंट्री में पहुँच जाओगे, तो आपका फ्यूचर चेंज हो गया।
हम्म।
तो वो चीज है। अब तो वाइल्ड फायर्स जो हैं वो बढ़ेंगी। पिछले साल आपने, आपको पता नहीं होगा क्योंकि ये न्यूज में भी नहीं आया, आ, मैंने अपने उस वीडियो में कवर किया था, यूएस में पोल्ट्री में भी ये हुआ था सर्कस, जिसमें 37 मिलियन
हम्म।
बर्ड्स को और चिकन को कल किया गया था,
क्या किया गया था?
कल किया गया था, उनको मारा गया था।
हाँ हाँ हाँ।
उसमें भी उनको भी फिर मिस्ट्री जूस दिया गया।
हाँ हाँ।
ऐसे ही मतलब केवल वेजिटेरियन नहीं, केवल नॉन वेजिटेरियन नहीं, जो भी वायबल सोर्स ऑफ फूड है जिससे human beings can keep up, उन सबको शॉर्टेज में डाला जाएगा आर्टिफिशियली।
हम्म। हम्म।
ऐसे ही एनर्जी को भी आर्टिफिशियली।
हम्म।
तो ये सब चलता रहेगा।
कियोस्क दिखाया जाएगा जबरदस्ती।
केओस आर्टिफिशियल, पूरा हर चीज आर्टिफिशियल होगी।
हम्म।
उसके बाद इकोनॉमिक कोलैप्स अभी तो नहीं है, अभी नहीं है, मगर down the road economic collapse 2025 के आसपास से things will start going in the wrong direction.
हम्म। हम्म।
अभी भी देखो पूरी दुनिया में इन्फ्लेशन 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 एक चीज पता गई थी। इन्फ्लेशन कैसे होता है? इन्फ्लेशन होता है कि सप्लाई ऑफ गुड्स उतने ही है, कंट्री अच्छा कर रही है, कंट्री अच्छा कर रही है तो लोगों के पास नौकरियाँ ज्यादा हैं, लोगों को वेज ज्यादा मिल रही है, उनके हाथ में पैसा ज्यादा आ रहा है, तो ज्यादा पैसा मतलब डिमांड बढ़ गई, ज्यादा पैसा सेम सप्लाई को चेज करेगा तो इसके दाम भी बढ़ेंगे।
हम्म। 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 बढ़ जाएँगे। हम्म।
वो तो एक हेल्दी इन्फ्लेशन होती है।
हम्म। ये जबरदस्ती क्रिएट करते हैं।
इन्होंने क्या किया, हालाँकि यूएस में थोड़ा सा जॉब नंबर्स और वो सब अच्छे आ रहे थे, सैलरी थोड़ी बढ़ी, मगर सप्लाई को इन्होंने आर्टिफिशियली कम कर दिया।
हम्म।
आप रशिया से ये नहीं खरीद सकते, रशिया से मेटल्स नहीं खरीद सकते, रशिया से आप खाना नहीं खरीद सकते, यूक्रेन का आपने जो वीट वगैरह था वो रशिया ने बंद कर रखा था, वहाँ से कोई बाहर नहीं जाएगा।
हम्म। हम्म।
इतने देशों में वाइल्ड फायर लगी हुई थी, पूरा वो खत्म हो गया।
हम्म। हम्म।
मतलब सब कुछ आर्टिफिशियली आपने रोक रखा है, और फिर आप कह रहे हो देखो इन्फ्लेशन बढ़ रही है, एनर्जी हर जगह कम है कि रशिया से कोई तेल नहीं खरीदेगा।
हम्म।
अब रशिया का अगर तेल का सप्लाई ही आपने एक इतने बड़े प्रोड्यूसर का खत्म कर दिया तो तेल के दाम तो बढ़ेंगे।
हम्म।
अब आप बोल रहे हो इन्फ्लेशन हो रहा है। अच्छा, फिर उस आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन को काबू करने के लिए आप रेट्स बढ़ा रहे हो अपने सेंट्रल बैंक के। अब सेंट्रल बैंक के रेट आपने इतने बढ़ा दिए यूएस में, और यूएस बढ़ा रहा है तो बाकी देशों को भी बढ़ाने पड़ेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो सेंट्रल बैंक के आपने रेट इतने बढ़ा दिए कि अब उसकी हार्ड लैंडिंग होगी, कि अब रेट इतने बढ़ गए कि अब वो इन्फ्लेशन का प्रेशर नहीं, अब डिफ्लेशन का प्रेशर आ जाएगा।
हम्म।
अब डिफ्लेशन जो है वो एक ऐसा एनिमल है जो आप जापान से पूछो, जो 40 साल से डिफ्लेशन से नहीं निकल पाया था इस साल तक।
हम्म। हम्म।
वो तो इस साल, क्योंकि जापान एक यूएस की कॉलोनी मान लो उनको, जो यूएस माई बाप बोलेगा वो हमें करना है,
हम्म। हम्म। वही करते हैं। हम्म।
तो उन्होंने रशिया के साथ ये किया, चलो हम भी सैंक्शन लगा देते हैं, हम भी नहीं खरीदेंगे। अरे भाई तुम एक आइलैंड हो, तुम 90% अपना सारा चीजें इंपोर्ट करते हो।
हम्म। हम्म।
अब आपने, हम ये नहीं खरीदेंगे रशिया से, हम ये नहीं खरीदेंगे, हम ये नहीं खरीदेंगे, इन्फ्लेशन इतनी
तो जापान में भी रेट प्राइसेस बढ़ गए।
बहुत ज्यादा आफ्टर 40 इयर्स।
हम्म।
तो ये एक आर्टिफिशियल इन्फ्लेशन अभी लाई गई है, ये अभी डिफ्लेशन होगी, डिफ्लेशनरी एक बस्ट आएगा, उससे पहले रैली आएगी, उससे पहले सब कुछ अच्छा अच्छा लगेगा, पर एक वो जो डिफ्लेशनरी बस्ट आएगा एक दो साल डाउन द लाइन, अभी नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
वो उस लेवल पे होगा कि अब लोगों को लगेगा कि 2008 में जो लीमन ब्रदर्स का जो कोलैप्स हुआ था, जब उसके बाद जो मंदी आई थी, वो तो एक ट्रेलर था, वो तो कुछ भी नहीं था।
हम्म। हम्म हम्म असली तो होगा ये।
क्योंकि 2008 में क्या था, देशों के ऊपर डेट नहीं था, कर्जा नहीं था, वो पैसा छाप सकते थे, क्वांटिटेटिव ईजिंग जिसको कहते हैं, तो बचाने के लिए।
हम्म। राइट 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 लेकिन वो काम नहीं करती है।
अब देशों के ऊपर ही इतना कर्जा है और वो आपने कैंसर, वो जो छोटा सा कैंसर था, अब उसको आपने इतना बड़ा ट्यूमर बना दिया है पैसे प्रिंट कर करके।
हम्म। हम्म।
भाई कोई भी कंट्री अपने सेंट्रल बैंक के पास पैसे प्रिंट करने की पावर होती है, मगर अब वो अपने जितना उसको प्रिंट करना है उतना करेगा तो कॉस्ट आती है, उसके कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं उसके।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
और वो यूएस जो करता है वो पूरी दुनिया को कॉन्सिक्वेंसेज भुगतने पड़ते हैं कि उनकी करेंसी पूरी दुनिया की वर्ल्ड रिजर्व करेंसी है।
राइट।
तो अभी जब डिफ्लेशनरी कोलैप्स आएगा वो ऐसा ब्लैक होल की तरह आएगा कि उसमें जो पूरा आपके डेरिवेटिव मार्केट है, मैं आपको बता दूं जो फिजिकल करेंसी वर्ल्ड में एग्जिस्ट करती है
वो खत्म हो जाएगी।
वो वन परसेंट भी नहीं है डिजिटल, जो आपको स्क्रीन के ऊपर नंबर्स दिखते हैं ना, zero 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 zero, उसका वन परसेंट भी फिजिकल नहीं है।
वो तो बैंकिंग स्कैम है। That is a banking scam.
Of course that is what fractional reserve banking is, that is what derivative market is.
Hmm
अब जब डिफ्लेशनरी कोलैप्स आता है
हम्म
तो सब जमीन पे आ जाते हैं टू रियलिटी। अब वो जो आपको हाइपोथेटिकल फ्यूचर के जो number zero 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 screen पे दिख रहे थे, वो सब कितने जीरो एक साथ गायब हो जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और उस चेन में जितने लोगों को नौकरी मिली होती है वो सब साफ।
हम्म हम्म हम्म
तो ये डिफ्लेशन है। अब लोग हाहाकार करेंगे।
हम्म
अब जब हाहाकार होगा, वही प्रॉब्लम उन्होंने बनाई, लोग हाहाकार करके सॉल्यूशन दो, सॉल्यूशन दो, हमारे बच्चों का स्कूल फीस है, हमारा हाउस लोन है, हमारा ये है, हमारा वो है, रिएक्शन दिया लोगों ने।
हम्म
अब वो अपना सॉल्यूशन देंगे, वो होगा universal basic income.
minimum income, Universal basic income.
Income
You will own nothing and you will be happy.
हाँ, मतलब आप काम करो, आप ना करो, आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट हर साल मिलेगा।
Slaves.
Slaves. अब उसमें होता था ना बचपन में हम देखते थे एक सपना कि बड़े होके हम अभी इतनी मेहनत करेंगे, बड़े होके अमीर बन जाएंगे या बड़े होके इतने बड़े आदमी बन जाएंगे, वो सब खत्म हो जाएगा।
हम्म
काम करो ना करो, वो एज शीप आपको उतना ही मिलना है।
हम्म
अब इसमें भी अब हर चीज के प्रोस एंड कॉन्स हैं, क्योंकि उनको वो अपना एजेंडा, उनको आपको लाइन में लाना है किसी भी तरीके से।
हम्म हम्म
अभी फर्स्ट उसमें आप बच गए, सेकंड उसमें शायद बच जाओ, थर्ड उनके इवेंट में बच जाओ, कहीं ना कहीं तो उनके हाथ हाथ में आओगे।
हम्म
अब वो कहेंगे ठीक है, ये हम आपको हर मंथ देंगे, मगर ये जो हमारा एक ऐप है ना, सीवी पासपोर्ट या कुछ भी उसको बोल दो।
हम्म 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 हम्म
जो जी ट्वेंटी मीटिंग में,
हम्म
अभी जी ट्वेंटी मीटिंग थी इंडोनेशिया में, अभी उसके बाद इंडिया होस्ट कर रही है, लेकिन उससे अभी अभी जो just concluded last to last month हर किसी को न्यूज़ में क्या दिखाया?
हम्म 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 हम्म
हर किसी को। पूरे वर्ल्ड न्यूज़ में क्या था कि सारे world leader G twenty countries के लीडर मिल रहे हैं। बस वो यही बात कर रहे हैं कि इन्फ्लेशन जो बढ़ रहा है कि रेट भी किसी तरीके से बढ़ा के इन्फ्लेशन को टैकल कर दिया जाए, पर रिसेशन भी ना आए।
हम्म हम्म
तो यही था। लेकिन last day of the meeting उन्होंने क्या लोगों ने साइन किया कि ग्लोबल एक ग्लोबल सेम एक सीवी पासपोर्ट नाम का एक ऐप जो भी हर कंट्री उसको अग्री करेगी,
अग्री कर ले।
उसका स्टेटस हर सिटीजन का ग्रीन रहना चाहिए।
हम्म green passport kind of.
आ, उसको दूसरी चीज़ कहते हैं मैं अभी हाँ हाँ सीवी पासपोर्ट ही सोच लो वरना यूट्यूब का एआई इसको स्कैन कर देगा आ, इसको डिटेक्ट कर देगा।
Hmm green card.
CV passport आप मान लो। अब उस ऐप में ग्रीन स्टेटस होना चाहिए।
हाँ। हम्म
अगर आपने उनकी किसी चीज़ को नहीं माना या सही टाइम पे नहीं किया जैसे वो आपको बोल रहे हैं तो या तो आपका स्टेटस ग्रीन से एम्बर हो जाएगा ऑरेंज हो जाएगा या रेड हो जाएगा।
हम्म हम्म
जैसे ही वो ऑरेंज होगा या रेड होगा उसी हिसाब से आपकी वो जो आपको सर्विसेज़ दे रहे हैं चाहे हॉस्पिटलाइजेशन सर्विस हो चाहे आपकी पेंशन हो चाहे आपके बैंकिंग अपने बैंक अकाउंट पे एक्सेस हो कुछ भी हो
हम्म
वो रिस्ट्रिक्ट होनी स्टार्ट हो जाएँगी। मतलब उन्होंने आपकी दुखती रग पकड़ ली ना।
हम्म
भाई ये भी काफ़ी लोग तो इग्नोरेंट थे पर कुछ टेन ट्वेंटी परसेंट को पता था कि इस ये चीज़ क्या है क्या नहीं पर फिर भी उन्होंने लिया।
हम्म
क्यों? सर गवर्नमेंट जॉब है बच्चे हैं पेरेंट्स हैं बूढ़े लोन चल रहा है क्या करें?
राइट हम्म
तो वो दुखती रग पकड़ते हैं।
हम्म हम्म
अब या तो आप अंदर से एज अ स्टील हो कि जो भी हो जाए फिर मैं देखता हूँ पर वो 99.99 नहीं होते to be to be practical. तो वो उन्होंने पकड़ लिया अब आपका। अब आपका वो हमेशा ग्रीन होना चाहिए। मतलब अगर वो आपको कहें ओके नया भी आ गया ये नए पैच हमने रिलीज़ कर दिया है नया इसको लो fourth time fifth time six time छह महीने के अंदर अंदर लेना है।
हम्म हम्म
तो जिसने नहीं लिया छह महीने के अंदर अंदर उसका वो ग्रीन से वो स्टेटस चेंज हो जाएगा। ये सारी चीज़ें वही ला रहे हैं जो चाइना में पायलट टेस्टिंग हो रही है।
हम्म हम्म
अभी अभी चाइना जो है, अभी जो चाइना की जो स्टेट है स्टेट है वो एक पायलट ग्राउंड है। कहते हैं ना एक बड़े प्रोजेक्ट को रोल रोल आउट करने से पहले एक छोटी उसकी पायलट टेस्टिंग होती है छोटे छोटे स्केल पे।
हम्म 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 सैंपल पे सैंपल पे।
तो वो हो रहा है। अच्छा
टोटल सर्वेलेंस।
अब ये अब एजेंडा 2030 के उनके गोल्स क्या हैं? एजेंडा 2030 में कि एक तो गोल है कि हर किसी, कोई भूखा नहीं मरेगा, कोई इनइक्वालिटी नहीं होगी, कोई अमीर नहीं, कोई गरीब नहीं, इक्वल।
हम्म।
और ये आपके दिमाग में कि ये चीज आपको अच्छी लगे, उसके लिए आप हर बार आपको न्यूज में आजकल दिखाते होंगे कि टॉप हंड्रेड पीपल या टॉप वन परसेंट और नाइन्टी नाइन परसेंट में कितना वेल्थ का गैप है इस कंट्री में या इस कंट्री में या इस कंट्री में।
हम्म।
कि वो जब आपको बताएँ, देखो agenda 2030 sustainable development goals में कोई अमीर नहीं रहेगा, कोई गरीब नहीं रहेगा, कोई इनइक्वालिटी नहीं रहेगी, वेल्थ गैप नहीं रहेगा, आप लोग बोलोगे वाह क्या है।
<laughs> यही चाहिए।
Access to education, access to clean drinking water, भूखा नहीं मरेगा, एक्सेस टू हाउसिंग, ये सारी चीजें अच्छी बात लगती है।
hmm. हम्म। हम्म।
पर अगर उनके आप white पेपर्स पढ़ो, दो दो हजार पेज, तीन तीन हजार पेज के,
हम्म। हम्म।
जो शहद में डूबे हुए वर्ड्स हैं, जो उनके शुगर कोटेड वर्ड्स के अंदर जो उन्होंने लिखा हुआ है, वो आपने अगर ये सारी चीजें रिसर्च करी हुई हैं तो आपको पता चल जाता है कि जब आप अंदर तक घुसते हो, कोई तो पढ़ता ही नहीं है, और जो पढ़ते हैं उनको समझ नहीं आता क्योंकि वो इतने शुगर कोटेड वर्ड्स में लिखा है।
हम्म। हम्म। ये अठारह जो गोल्स हैं, ये अठारह दिन की महाभारत के बराबर है अगर इसको कोई समझे तो।
<laughs> अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब आप कहोगे रजत जी एक बात बताओ, आपने कहा चलो यूनिवर्सल बेसिक इनकम भी आ गई, ये ग्रीन स्टेटस होना चाहिए, ये सब भी आ गया, मगर फिर अभी जो इनकम आ रही है अब उसमें भी कोई इंसान सब खर्च कर देगा हर महीने, कोई इंसान कंजूस की तरह सेव करेगा, तो जो सेव कर रहा है वो तो फिर खर्च करने वाले से फिर अमीर हो गया ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसका क्या वो है?
हाँ, जैसे अगर जैसे मेरे पास जो मेरे रिसोर्सेज हैं वो भी छीन लेंगे क्या? <laughs> मेरी लैंड और ये <laughs> ये तगड़ा होगा यार।
नहीं, मैं बताता हूँ। तो अब चाइना में एक और पायलट टेस्टिंग हो रही है इसी के साथ
हाँ।
कि जो Money है उसकी एक्सपायरी डेट होगी। मतलब आप जैसे कहीं शॉपिंग करने जाते हैं तो आपको पॉइंट्स मिलते हैं, लॉयल्टी पॉइंट्स।
हाँ, ये खत्म नहीं की, यूज नहीं किया तो एक्सपायर।
अब वो लॉयल्टी पॉइंट्स आपको सौ पॉइंट मिले फॉर एग्जाम्पल, अब वो आपको एक साल के अंदर खर्च करने पड़ेंगे वरना जीरो हो जाएँगे।
हाँ।
तो आप शॉपिंग करने जाते हो उसके एक्सपायर होने से पहले,
हम्म। हाँ।
तो वो आपकी जो Money आज जो आपके अकाउंट में आया फॉर एग्जाम्पल Money, उसकी आज से फॉर एग्जाम्पल एक साल बाद की एक्सपायरी डेट है, जो अगले महीने आए उसकी तब से एक साल बाद की एक्सपायरी डेट है।
हम्म। हम्म।
अब या तो एक्सपायरी डेट के अंदर खर्च कर दो या वो जीरो हो जाएँगे।
हम्म।
मतलब at a given point of time कोई अमीर नहीं हो पाएगा।
राइट।
और वो आपको कहेंगे नहीं नहीं नहीं, आपको अपनी फ्यूचर के बारे में कोई सोचने की जरूरत नहीं है, हम है ना।
हम्म।
और ये तब होगा जब पॉपुलेशन एक मैनेजेबल लेवल्स पे होगी।
ये अभी वो भी कर रहे हैं, रिड्यूस भी कर रहे हैं।
देखो ये भी देखो, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, आप स्टॉक मार्केट में भी ले लो, स्टॉक मार्केट या जब भी कोई कोई एक्सपर्ट कुछ कमेंट अपनी प्रेडिक्शन देता है या अपना रिकमेंडेशन देता है, ये खरीद लो वो खरीद लो स्टॉक, वो बहुत डिप्लोमेटिक टर्म्स पे कहते हैं this may go up to this level.
<laughs> हम्म। हम्म।
अब अगर वो नहीं गया फिर कहते हैं हमने तो कहा था दिस मे गो अप और स्टॉक मार्केट तो अनप्रेडिक्टेबल है ये वो, वो ये नहीं कहते दिस विल गो अप।
हम्म।
अगर आप विल नहीं बोल पा रहे तो you are not an expert.
Right.
ऐसे ही यूट्यूब में भी बहुत लोग डिप्लोमेटिकली प्रिडिक्शन करते हैं क्योंकि उनको पता है अगर ये सही नहीं हुई तो फिर हम, हमारा तो बिजनेस खत्म।
हम्म। हम्म।
पर मैं धड़ल्ले से कहता हूँ नहीं ये चीज होगी, जो मुझे पता है, जो मुझे नहीं पता मैं साफ बोल देता हूँ I don't have any clue, मुझे कभी पता चलेगा मैं बताऊँगा आपको, कद्दू में तीर नहीं मारना अंधेरे में, लेकिन जो पता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए बहुत बार मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पे ही, अभी जो यूएस के जो इलेक्शन हुए थे सेनेट और कांग्रेस के, मैंने बोला था Republican party will win either one of both.
हम्म।
US में भी आधे लोग बोल रहे थे blue red wave red wave red wave, दो, दोनों रिपब्लिकन पार्टी जीत जाएगी, ट्रंप वाली पार्टी जीत जाएगी, या कुछ कह रहे थे नहीं एक भी नहीं जीतेगी।
हम्म।
मैंने कहा नहीं एक जीतेगी, और वही हुआ। मैंने एक टेलीग्राम ग्रुप पे जब हर कोई कह रहा था पिछले साल ही नवंबर अक्टूबर में डिप्रेशन आ जाएगा, रिसेशन स्टार्ट हो रहा है, सब कुछ नेगेटिविटी, मैंने एक दिन बोला नहीं बुल मार्केट स्टार्ट, और अगले दिन से बुल मार्केट स्टार्ट, एक महीने में पीक पे चले गए, रिकॉर्ड हाइज।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो चीज पता है वो पता है, उसमें मैं फिर कॉन्फिडेंटली बोलता हूँ, गलत हुआ तो आगे आके बोलूँगा यस आई वाज रॉन्ग। तो this is the way to predict like a like a man.
हम्म। हम्म। Right.
वरना अगर may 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 happen, may not happen, could happen, then आप दूसरे के साथ भी पागल, दूसरे को पागल बना रहे हो, खुद भी पागल बन रहे हो।
राइट।
तो एक 2035 का जो मेरा बहुत बड़ा प्रेडिक्शन था है, जो मैं इतनी बार बोल रहा हूँ लोगों को, India will become a super power
हम्म। हम्म। India will become a super power.
Around twenty twenty, twenty thirty five, two thousand thirty five, एक दो साल ऊपर एक दो साल नीचे हो सकते हैं, क्योंकि उस लेवल टाइम का, हाँ, क्योंकि उस लेवल पे उस जगह उस, उस पे टाइम का पता नहीं होता, क्योंकि वहाँ टाइम है नहीं, तो वो अंदाजे से बताना पड़ता है।
hmm. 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 राइट। राम राज्य बेसिकली। हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा गिवन है huge population is going to depart और डाई और व्हाटएवर, इसमें भी गलत नहीं है
हम्म।
भाई। एक मूवी में अगर कोई डायरेक्टर की मूवी है, उस मूवी में अगर सब कुछ पॉजिटिव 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 ही होना है, लाइक सूरज, लाइक अ सूरज बड़जात्या फिल्म, तो आपको अच्छी नहीं लगेगी। अगर कुछ नेगेटिव ही होना है तो भी आपको अच्छा नहीं लगेगा।
राइट।
पॉजिटिव नेगेटिव दोनों। अब जिस पीरियड के बाद हम जिस प्योर, प्योर ईरा में जाने वाले हैं, एक प्योरिटी की ईरा में जाने वाले हैं, उसमें जो क्वालिफिकेशन लेवल है, जो कट ऑफ का लेवल है, वो थोड़ा ऊपर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल वो बारहवीं पास तक नहीं है, it has to be Graduates और पोस्ट ग्रेजुएट्स फॉर एग्जाम्पल।
hmm.
राइट.
एक आईआईटी के एग्ज़ाम की तरह मान लो, बैठेंगे बीस लाख, एक करोड़, पर निकलना किसको है?
Hmm.
दस हज़ार, बीस हज़ार कोई।
Based on the purity of their soul.
Yes, cut off होगी एक लेवल पे बेस्ड ऑन आपके चेतना के लेवल पे, आपके क्यूमुलेटिव कर्मों का जो बैलेंस है उसके लेवल पे।
Hmm. राइट.
तो बहुत सारी souls will not make it. इसमें कुछ सही नहीं है, इसमें कुछ गलत नहीं है, ये ये यूनिवर्स बहुत बड़ा है, उनको फिर मौका मिला जाएगा, पर अभी वो टाइम आ गया है थोड़ा फिल्ट्रेशन का।
Hmm. Hmm.
और हमेशा जैसे पहले भी देखा गया है कि जब कोई चीज, जब कल, कलयुग में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन होती है,
Hmm.
उसके बाद पॉपुलेशन कम होनी स्टार्ट हो जाती है। क्यों? लोग जो सोल्स हैं वो अपना वो क्राइटेरिया बहुत सारी सोल्स फुलफिल नहीं करती।
हम्म।
जैसे bible में लिखा है, the road to heaven is very very broad, या वो वर्ड, पूरा वर्ड मुझे याद नहीं है, कि वो रोड जो हेवन तक है वो बहुत चौड़ी है, but only few will be able to walk on it.
Hmm. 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 Right. जैसे कृष्ण ने कहा है कि करोड़ों में एक कोई उस रास्ते को चल पाता है। हम्म।
तो वो है। तो उस टाइम पे हम जीने वाले हैं, जी रहे हैं, तो पॉपुलेशन कम होगी, बहुत सारी चीजों से होगी, इनसे होगी और इकोनॉमिक कोलैप्स से होगी।
हम्म।
जो लोग अपने इस एक्सटर्नल वर्ल्ड को सब कुछ मान के चल रहे हैं, अपना पैसा, अपने घर वाले, उनको शौक इतना लगेगा बहुत, सब तो उन्हीं से हो जाएगा उनका काम।
सुसाइड। हम्म।
तो अभी का ये जो टाइम है, मैं पिछले एक साल से बोल रहा हूँ लोगों को, जब लोगों ने सोचा था कि ये सीवी खत्म हो गया, सबसाइड हो गया, खत्म, अब हम फिर से पहले वाली स्थिति में आ गए, मैंने बहुत बार ग्रुप पे, टेलीग्राम ग्रुप पे यही बोला था लोगों को, use this as a window of opportunity,
हम्म। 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 हम्म।
अपने आप को डीक्लच करो। मैं हमेशा कहता हूँ फ्लो लाइक अ रिवर।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे नदी है, नदी के बीच में उसका फ्लो है, उसके बीच में आपने कुछ हिंड्रेंस या कोई इंपेडिमेंट खड़ा कर दिया, कोई अड़चन खड़ी कर दी। अब नदी जिद्दी होके ये नहीं कहती कि पहले मैं इसको गिराऊँगी फिर आगे बढ़ूँगी, नहीं, वो चुपके से कुछ रेजिस्ट नहीं करती, वो चुपके से अपना मार्ग बदल लेती है।
हम्म।
तो ऐसी आपको कोई इंपेडिमेंट आए, कोई कुछ आए, आपको बस अपना मार्ग बदलना है और आपको एज अ रिवर फ्लो करना है और पास्ट में नहीं देखना जो भी क्या हुआ है क्या नहीं। नदी जब आगे बढ़ती है वो पीछे मुड़ के नहीं देखती।
हम्म।
अगर नदी पीछे मुड़ के देख रही है मतलब वो वहीं पर घूम रही है, और अगर वहीं पर घूम रही है तो फिर नदी नहीं है, वो तालाब है, और तालाब मैला हो जाता है।
राइट.
तालाब का ना आप पानी पीते हो ना आप उसमें नहाते हो। तो हमें तालाब नहीं बनना है, हमें एक रिवर बनना है, एक नदी बनना है और flow like a river. Cosmos, universe को ट्रस्ट करो।
हम्म।
जैसे जैसे आप अपनी चेतना बढ़ाएँगे, आपको काम तो अपने ऊपर खुद ही करना है।
हम्म।
आपको यूनिवर्स ने अभी डिस्पोजल पे आपके बहुत सारा हेल्प दे रखी है, पर वो हेल्प आपको खुद ही लेनी है।
मारियो गेम के अंदर चाहे जिसने मारियो बनाया उसने वो मशरूम बना दिया जिससे हाइट बढ़ती है, या कुछ और बना दिया, फ्लावर बना दिया जिससे पावर, जिससे गोलियाँ निकलती हैं, पर वो मारियो को खुद ही कूद मार के मशरूम खाना पड़ता है, राइट?
हम्म। हम्म। राइट।
तो वो काम आपको खुद करना है।
राइट। हम्म।
तो अब, अब जैसे फॉर एग्जाम्पल अब आप मुझसे पूछें कि क्या हेल्प दे रहा है यूनिवर्स हमें, अब इस आने वाले टाइम में मैं आपको क्या बताऊँ, फोटोन बेल्ट के अंदर तो हम पहले से हैं, मतलब जो पहले पचास साल सौ साल पहले जो ऋषि मुनि इतने सालों तपस्या के बाद जो अपने मेडुला ऑब्लोंगेटा से जो अपना एंटीना स्ट्रॉन्ग करके जो वो कॉस्मिक रेस को खींच पाते थे, खींच पाते,
हम्म। हम्म। डाउनलोड हम्म डाउनलोड कर पाते थे।
अब हम उसके अंदर हैं कॉस्मिक रेस के। मतलब आपको एंटीना अपना बहुत स्ट्रांग नहीं करना, थोड़ा सा करो और खींच लोगे।
हम्म हम्म हम्म
अभी तक तो दो हजार, टू थाउजेंड के बाद कम होती हुई आई है बहुत एक्सपोनेंशियली, पर आगे आने वाले सालों में और एक्सपोनेंशियली कम होगी हमारे earth की मैग्नेटिक फील्ड।
हम्म।
ये हमारी earth की मैग्नेटिक फील्ड ही है जो एज अ फ्लक्स हमारे जो kundalini को नीचे की तरफ खींच के रखती है, रोक के रखती है।
राइट। रोक रोक के रखी है, होल्ड करके रखी है। हम्म।
जैसे अब ये वीकन होगी और ज्यादा, अभी भी है और वीकन होगी, आपको बहुत कम ध्यान से, बहुत कम योग से आप उस लेवल पे चले जाओगे जो बड़े-बड़े योगी मुनि जाते थे। और क्या चाहिए आपको यूनिवर्स में? लोग तो बस ये है कि बस छनछने बजाओ, हमारे कल की अवतार आएँगे, हमें बचाएँगे, वो सब नहीं होने वाला।
राइट। हम्म।
ऐसा होता ही नहीं है, क्योंकि जो भूलोक है जिसको आप सब कुछ मान के बैठे हो, ये रियलिटी का point zero zero one percent है।
हम्म। हम्म।
कोई ऐसा नहीं आएगा कि सफेद घोड़े पे बैठ के आ रहा है और आपको लेके जा रहा है।
हम्म।
तो ये जो मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ टेक्स्ट करके जो लोग बैठे हैं कि हमारे कल की अवतार आएँगे सफेद घोड़े पे, ऐसे ही क्रिश्चियंस बैठे हैं हमारे जीसस क्राइस्ट आएँगे white हॉर्स पे, सेम टू सेम है।
हम्म। हम्म।
ऐसे ही जो बुद्धिस्ट बैठे हैं कि हमारे मैत्रिया आएँगे, या मुस्लिम बैठे हैं कि हमारे इमाम मेहदी आएँगे, तो बैठे रह जाएँगे।
हम्म। हम्म।
वो आएँगे और आपको पता भी नहीं चलेगा।
<laughs> हम्म।
तो जो इन द नो है, जो अंतर्मुखी हो रखा है अपने अंदर, जिसने अपने अंदर उस ट्रेजर को पा लिया, उसको सब पता होगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा।
हम्म।
वो आउटर सराउंडिंग से अनपर्टर्ब्ड होगा, अनइम्पैक्टेड होगा।
हम्म।
और मैं लोगों को इसलिए कहता था पिछले एक डेढ़ साल से कि इस use this as a window of opportunity, क्योंकि अभी काम बिफोर द स्टॉर्म है, आंधी से पहले का की शांति है।
शांति है।
जब दो तीन चार साल बाद जब सब कुछ आपके आँखों के सामने उथल पथल होगा बाहर की दुनिया में, और आप बहिर्मुखी हो तब तक, तब आप ध्यान में बैठोगे कि चलो अब अंतर्मुखी होने की कोशिश करता हूं, तब नहीं हो पाओगे।
हम्म। नहीं हो पाएगा, मुश्किल है, नहीं हो पाएगा।
तब वो बाहर इतना कुछ होगा, आप और ज्यादा बाहर की तरफ पुल्ड आउट होंगे, तो नहीं हो पाएगा।
हम्म।
ये टाइम था या है थोड़ा बहुत। तो
हम्म हम्म
और ये जो।
मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, जैसे अब इंडिया का फॉर एग्जांपल पाकिस्तान से लड़ाई हो तो एक अलग टाइप की लड़ाई होगी, इंडिया की चाइना से लड़ाई हो अलग टाइप की होगी, इंडिया की फॉर एग्जांपल यूएस से हो जाए तो एक अलग टाइप की लड़ाई होगी।
हम्म। हम्म।
तो लड़ाई वही होगी ना कि भाई जिस तरीके से सामने वाला लड़ेगा उसी तरीके से आपको लड़ना है। अब सामने वाला बंदूक लेके खड़ा है या न्यूक्लियर बॉम्ब लेके खड़ा है, आप भाले लेके आ जाओ, तलवार और भाले, तो नहीं होगा।
हम्म।
तो लोग क्या सोच रहे हैं, अच्छा क्लास श्वाब, ओके बिल गेट्स, अच्छा अच्छा बाइडेन, अच्छा ये, तो लोग फिजिकल वॉर सोच रहे हैं कि ये इल्यूमिनाटी या जो भी ये सीक्रेट सोसाइटीज हैं या जो भी एलिट्स हैं इनसे हमको लड़ना है।
हम्म।
नहीं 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 नहीं, फिजिकल ये वॉर है ही। ये एक भाई वॉर जिस तरीके का वॉर होगा वही तो आपको लड़ना है, वही तो आपको हथियार, हथियार अपनाने पड़ेंगे। तो जब स्पिरिचुअल वॉर है तो आपको स्पिरिचुअली लड़ना है।
राइट।
आप इधर उधर भाग के, कुछ लोग क्या कहते हैं यूट्यूब पे, हमें इतने पैसे दे दो हम कोर्ट में जाएँगे, लड़ेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। नहीं,
हम्म।
आप पॉजिटिव साइड की आपको साथ देना है, आप स्पिरिचुअली इवॉल्व होइए। जितना आप अपने आप को स्पिरिचुअली इवॉल्व करेंगे, आप पॉजिटिव साइड जो भी आपके बिहाफ पे अभी आने वाले टाइम में जो भी होगा ऊपर के रियल्म्स में, आप उनको सपोर्ट करेंगे।
हम्म। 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 राइट। गाइडिंग लाइन।
वरना तो आप इधर उधर भागते रहिए, कुछ नहीं होगा।
हम्म, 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 हम्म।
और जो आपसे इस क्राइसिस में पैसे ऐंठने चाहते हो, आपसे पैसे भी ऐंठेंगे। तो वो सब नहीं, सब कुछ आपके अंदर है।
हम्म।
तो ये मैं कहना चाहता था। आ, कुछ लोगों के दिमाग,
मेरे को तो मजा आ रहा है, मेरे को तो मूवी की तरह लगा। <laughs> मेरे को ये तो
कुछ लोगों के दिमाग में, अब जैसे मैंने एक बार चैनलिंग के बारे में आपको बताया था, टू अर्ली टू थाउजेंड्स में जो वेस्टर्न लोग चैनलिंग करते थे, बशार और इधर उधर,
हम्म। हम्म। हाँ, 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 मैंने सुना है इसका नाम।
सेंट माइकल और आर्क एंजल गेब्रियल और ये वो और वो तमाशा जो सब होता था, वो घूम फिर के फिर यहाँ पे आता है after drag of some years.
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
ऐसे ही जो वहाँ पे डोलोर्स कैनन जो एक लेडी बताती थी कि फाइव डी शिफ्ट होने वाला है, earth स्प्लिट कर जाएगी लाइक एन अमीबा, एक ओल्ड earth एक न्यू earth, न्यू earth पे ये वाले लोग जाएँगे जो हाईली कॉन्शियस हैं, ओल्ड earth पे ये, ये कोई फिल्म नहीं चल रही।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसे ही एक कुछ लोग कहते हैं ना अभी हम फाइव डी में चले जाएँगे, लाइट बॉडीज हो जाएँगी हमारी।
हम्म, क्रिस्टलाइन बॉडी।
अब ये कौन बोलता था? ये भी कुछ थे, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक अर्जेंटीन, शायद अर्जेंटीन का है, ड्रुनवलो मेल्कीजेडेक, इनको ही मैं बहुत पहले स्टार्टिंग में देखता था two thousand some अर्ली, अर्ली टू थाउजेंड्स में।
हाँ। ओके। हाँ,
अब वो भी यही मरकाबा, मरकाबा बनाएँगे और लाइट बॉडी और ये बन जाएगी वो सब, वो सब।
हाँ, हाँ, ट्री। हम्म।
तो ये कच्चा पक्का कहीं कुछ कहीं से लिया, कहीं कुछ कहीं से लिया, ये सेक्रेड ज्योमेट्री होती है, मरकाबा होता है, ये सब होता है, पर हम ऐसे बन जाएँगे ये हो जाएगा, नहीं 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 नहीं।
हम्म। हम्म।
आपको इस फ़िज़िकल बॉडी में रह के ही आपको ये यात्रा तय करनी।
कनेक्ट करना है। हम्म, योग यूनियन करना है वैसे।
अब फॉर एग्ज़ाम्पल हाँ अब ये देखो, हर कोई जो कहता है अच्छा फाइव डी में चले जाएँगे लाइट बॉडी, कि वो कहता है जिसको फाइव डी का मतलब ही नहीं पता क्या है, जिसने आज तक योग ही नहीं किया।
हम्म। हम्म।
क्या है five D, six D, seven D, eight D, nine D, ten D, क्या है ये सब? मैंने जो इतना एक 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 वीडियो भी बनाया था।
हम्म।
या तो आप उनको लोगों के तरीके से बोलो, या आप उनको डिमेंशंस के तरीके से बोलो, या आप उनको मोटा मोटा स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर, कारण शरीर, मतलब physical body, astral body, causal body के, के तरीके से बोल दो, चीज़ वो एक ही है।
हम्म। Right. हम्म।
मतलब आपने तीन में मोटा मोटा बांट दिया, या आपने डिमेंशंस के उसमें बोल दिया, आपने लोक के उसमें बोल दिया, पर वो है तो वही सेम फ्रीक्वेंसी बैंड।
राइट.
जैसे जैसे आप ऊपर की फ्रीक्वेंसी में जाते रहेंगे, मतलब कहते हैं ना फ्रीक्वेंसी बढ़ाओ, वाइब्रेशन बढ़ाओ, जैसे जैसे ऊपर की फ्रीक्वेंसी में जाते रहेंगे, अब आपका घनत्व कम हो रहा है, आप कम कम घनत्व सटलर वर्ल्ड में जाते रहेंगे, मतलब आपका आपकी कॉन्शियसनेस बढ़ती रहेगी, आप अंदर अंदर के ऊपर ऊपर के डिमेंशंस में, ऊपर ऊपर के लोकों में जाते रहेंगे, या आप का, अपने स्थूल शरीर से सूक्ष्म सूक्ष्म कारण तक चले जाएँगे, राइट।
Hmm hmm raise your frequency. Hmm. Then right right. Right. Hmm hmm hmm.
अब जैसे कहते हैं स्थूल में आप चले गए, अब स्थूल के अंदर भी इतने सारे डिमेंशन है, फॉर एग्जाम्पल सूक्ष्म में, सूक्ष्म में फॉर एग्जाम्पल, उसमें भी आपने सूक्ष्म में गए तो उसके अंदर भी आपकी यात्रा चलती है, फिर कारण में गए उसके अंदर भी आपकी यात्रा चलती है।
Hmm. Hmm hmm hmm. Hmm hmm hmm. Right. Hmm hmm hmm.
तो हमारे सब शरीर के अंदर है। एक योगी जो इस जीवन काल में योग शुरू करता है, फिर उसके जब चक्र खुलते हैं, जब वो अपने अंदर जाता है, सूक्ष्म जगत को अपने एक्सेस करने लगता है सूक्ष्म शरीर में, फिर कारण जगत को, तो क्या वो क्रिस्टलाइन बन जाता है?
हम्म। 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 नहीं, देख फिजिकल बॉडी
क्या swami sivananda, क्या परमहंस योगानंदा, क्या महर्षि रमन थी, वो सब क्रिस्टलाइन बन गए थे? हाँ, अंदर से क्रिस्टलाइन होते हैं, अंदर से सुविधा होती है, पर फिजिकली तो ये वो लोग ये सारी चीजें फैलाते हैं कि आप क्रिस्टलाइन बन जाओगे, आप ये हो जाएगी, आपकी लाइट बॉडी हो जाएगी, जिनको कुछ पता नहीं है।
अंदर से थे, अंदर से थे। हम्म।
तो इसलिए मैं लोगों को कहता हूं, नेवर जज a book by its cover.
हम्म।
कोई बहुत अच्छे से आपसे बात कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं उनको बहुत नॉलेज है या कुछ।
हम्म हम्म। हम्म।
नॉलेज तभी होगी जब आप अपने अंदर घुसे होंगे, और जब आप अपने अंदर घुसे हैं, जब आपको उस लेवल तक की नॉलेज है, तभी आप लोगों को देने लायक हैं।
हम्म। राइट।
आपने ये दस किताबें पढ़ी, ये किसी का चैनल देख लिया, चलो एडिट करके ये वीडियो बना देते हैं, नहीं नहीं, तो वो आप किसी के साथ जस्टिस नहीं कर रहे, अपने साथ भी जस्टिस नहीं कर रहे, बल्कि आपको वो टाइम खुद भी अपने ध्यान में लगाना चाहिए, अध्यात्म में लगाना चाहिए, अपने अपने स्वयं के कल्याण के लिए।
हम्म। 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 राइट।
तो
तो ये जो एविल साइड का जो बिल्कुल क्लाइमेक्स ये करने वाले हैं, ये आपने बता दिया कि बीच में कैसे बिल्कुल सब कुछ खत्म दिखा के एक नया सिस्टम जिसके अंदर ये कोशिश कर सकते हैं कि भाई One world government kind of कुछ ले आए, या फिर वो कैसे करेंगे कि पूरी दुनिया को ये एक अम्ब्रेला के अंडर ले आए और हर कोई मतलब कोई भी रेजिस्ट ना कर पाए। और जैसे अलग अलग नामों से इसको बोला जाता है, मार्क ऑफ द बीस्ट या फिर bible में ऐसा कुछ बोला गया, तो वो क्या है जो सबसे बड़ा फॉल्स फ्लैग इवेंट ये करेंगे जो आ, मतलब जो एंड होगा इनका चरम।
देखो सबसे बड़ा, देखो सबसे बड़ा जो इनका फॉल्स, देखो आप करेंसी भी दुनिया की एक कर सकते हो वर्ल्ड वाइड कोलैप्स के बाद, आप गवर्नमेंट भी कर सकते हो।
हम्म। बिल्कुल।
फॉर एग्जाम्पल यूरोप में क्या किया इन्होंने, यूरोप में आपने हर कंट्री अपनी करेंसी बनाती थी, हर कंट्री की सॉवरेंटी थी, वो आपने सब खत्म करके यूरोप बना दिया।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
वो किसको देख के? यूनाइटेड स्टेट्स को देख के।
हम्म
कि यूएस की भी पचास स्टेट जो थी वो पहले कंट्रीज थी, उनका अभी भी फ्लैग है अपना अपना, रिपब्लिक्स हैं सारी, वो एक साथ आके अपनी सॉवरेंटी उन्होंने खत्म करके यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बना दिया।
हम्म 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 हम्म
अब यूरोप ने सोचा अच्छा हमें भी अगर यूरोप अमेरिका को टक्कर देनी है तो हमें भी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ यूरोप बनाना पड़ेगा, एक यूरो से एक कॉमन करेंसी यूरो।
राइट हम्म यूरोपियन यूनियन हम्म
तो ये सब चीजें फिर भी उतनी फार फेस्ट नहीं है, एक लेवल पे हो सकती है, पर सबसे इंपॉर्टेंट जो हर इंसान के सबकॉन्शियस तक फैला बैठा हुआ है वो है रिलीजन।
हम्म हम्म
वन वर्ल्ड रिलीजन कैसे बनाओगे?
हम्म
अब उसके लिए उनका लास्ट में बिल्कुल वो बिल्कुल लास्ट के इवेंट उनकी स्क्रिप्ट में है, वो है फेक एलियन इन्वेजन, वो है जिसको लोग प्रोजेक्ट ब्लू बीम भी कहते हैं, जो भी कहते हैं।
हम्म <laughs> ब्लू राइट
अब वो इस टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है जिस टेक्नोलॉजी में ये हमारा फिजिकल वर्ल्ड चलता है, वो टेक्नोलॉजी है उनके पास।
हाँ राइट
मतलब फिजिक्स के टर्म्स में जब मैं कहता हूँ ये हमारा यूनि, ये हमारा जो फिजिकल वर्ल्ड जिसको हम कह रहे हैं ये इल्यूजन है।
हम्म
भाई अगर ये इल्यूजन है तो हार्ड मास का शरीर, ये टेबल जो मुझे फील होता है, ये इल्यूजन कैसे हो सकता है?
हम्म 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 हम्म
मैं कहता हूँ ये प्रोजेक्शन है।
राइट
तो आप कहते हो प्रोजेक्शन तो वही होता है ना, स्लाइड में आपने कुछ नीचे रखी, स्लाइड आपने प्रोजेक्टर के नीचे रखा, वो सामने प्रोजेक्टर वो, वो तो टू डी प्रोजेक्शन, वो तो टू डी प्रोजेक्शन है।
सामने दिख रहा है। सामने दिख रहा है।
अगर मैं आपको कहूँ, अगर मैं आपको कहूँ थ्री डी प्रोजेक्शन, मतलब जिसको होलोग्राफिक प्रोजेक्शन कहते हैं, मतलब आपको फिजिकल दिखेगा पर वो प्रोजेक्शन है।
हम्म सामने हम्म होलोग्राफिक राइट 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 जैसे मोदी रैलियां भी तो कर रहा था इससे रिलेटेड कि वो एक इमेज दिख रही है थ्री डी इमेज, तो ये थोड़ी ज्यादा मतलब ये सिमुलेटेड रियलिटी गेम थोड़ा ज्यादा बढ़िया, मतलब रियल लगता है ज्यादा।
तो वो उस लेवल पे होगा फेक एलियन इन्वेजन कि जिस लेवल पे हमें फिजिकल वर्ल्ड दिखता है
हाँ।
कि ये सब रियल दिखता है पर ये रियल नहीं है, because it's a holographic projection.
हाँ।
इसी लेवल पे इसी टेक्नोलॉजी का यूज करके दे विल प्ले गॉड, वो भगवान बनने की कोशिश करेंगे, वो ऐसा चीजें दिखाएंगे हमें जिससे लोगों को लगेगा नहीं ये तो हो ही नहीं सकता कुछ इल्यूजन, यही है।
हम्म भगवान बोल
और उससे वो एक अपना न्यू एजेंडा, और उसी टाइम पे एक वर्ल्ड वॉर थ्री भी कॉन्साइट करेगी उसी टाइम पे, जिससे
हम्म
ज्यूइश रिलीजन, क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, जो एल्बर्ट पाइक की जो लेट, थर्ड लेटर थी मजीनी को, तो वो करेंगे और वो मिडल ईस्ट से ही होगा जो इनका प्लान है।
हाँ। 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 कोई टेंपल टू कोई टेंपल है ना वहां पे शायद,
पर हाँ हाँ हाँ, टेंपल माउंट और वो सब है,
वहां पे कोई आएगा सच में? आप आप अब ये वही स्टोरी आ रही है क्या, वो कोई आएगा क्या वहां पे?
वो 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 सब एक सेपरेट चीज है।
एंटी क्राइस्ट।
पर मैं बस आपको ये बताना चाहता हूँ,
हाँ।
जैसे मैंने बताया पहले भी बोला था कि नेगेटिव कैरेक्टर जो है ये सोच रहा है मैं ही डायरेक्टर हूँ और मैं ही, मेरी ये स्क्रिप्ट लास्ट तक एग्जीक्यूट हो रही है, पर, पर डायरेक्टर उनको तभी तक एग्जीक्यूट करने देगा जब तक उनका रोल है, फिर उनको काट के फेंक दिया जाएगा, फिर उनका काम खत्म।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक लेवल तक ये आएंगे, यूनिवर्सल बेसिक इनकम, ये सारी चीजें, सीवी पासपोर्ट, ये सारी चीजें होंगी, पर उस लेवल तक नहीं होगी जहां तक ये लेके जाना चाहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
एबॉलिशन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी, आप सबकी प्रॉपर्टी ले ली जाएगी,
ये हाँ, ये होगा, ये पूछ रहा था मैं, ये होगा?
ये सब उनके white पेपर्स में है।
ओके।
इसीलिए तो कहते हैं ना हाउसिंग फॉर ऑल। अगर एक इंसान का, एक फैमिली का एक से ज्यादा कुछ होगा वो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा for the benefit of humanity. वो सारी चीजें इनके उसमें है।
अच्छा। हाँ।
कंट्री में कोई कंट्री साइड में कोई रह नहीं पाएगा, या कोई अपनी, अपनी फार्म, अपनी फार्मिंग कोई खुद नहीं कर पाएगा, अपनी खेती कोई खुद नहीं कर पाएगा। उन्हीं से वो जीएमओ वाला फूड, उन्हीं से एमआरएनए बेस्ड फूड, वो सब लेना पड़ेगा।
पाम बिल्स जो इंडिया में लेके आ रहे थे वो इनका हुआ नहीं ढंग से शायद, वो
एमआरएनए, करेक्ट। अब ये जैसे आपने इंसेप्शन मूवी में जैसे,
घूम रहा है वो।
हालांकि मैं मूवी देखता नहीं हूँ,
बहुत अच्छी मूवी है इंसेप्शन तो।
हाँ, हाल मैंने नहीं देखी, हालांकि मैं देखता नहीं हूँ, पर हाँ सुनने में ये आया है कि उस मूवी में एक ड्रीम के अंदर एक ड्रीम है।
हम्म।
तो अभी हम जैसे इस ड्रीम में जी रहे हैं, अब इस ड्रीम से लोग अवेकन ना हो पाए तो उन्होंने क्या बोला, क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, चलो इस सपने में, इस इल्यूजन, इस ड्रीम के अंदर एक ड्रीम और डाल देते हैं, उनको एक ड्रीम और अंदर खींच लो, इससे अब तो निकलना काफी मुश्किल, और भी मुश्किल हो जाए।
हम्म। हम्म। राइट।
जो है मेटावर्स, जो है, जो है A R V R, virtual reality, augmented reality.
हाँ बिल्कुल। Digital world. हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो आप जाके उसमें आप अपनी दुनिया में, बस अपनी दुनिया, अलग दुनिया में खो जाओगे, एक सपने के अंदर दूसरा सपना।
हम्म।
अब वो कहेंगे नहीं नहीं नहीं, तब हमने आपसे ये सब लिया ना, फिजिकल आपका ये सब एसेट्स और ये सब लिए, तो don't worry, You'll, you'll own nothing and you'll be happy.
hmm. <laughs>
मतलब वो अब आपको क्या बोलेंगे, मेटावर्स में खरीद लो। आपको देखा होगा स्टार्ट हो रखा है मेटावर्स में, लोग अपना लैंड खरीद रहे हैं, वो खरीद रहे हैं, वो खरीद रहे हैं, बन रही है, वो चीज अभी आगे आगे वो पागलपन और बढ़ेगा।
हाँ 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 हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये सब इनके प्लान्स तो हैं, और तब पॉपुलेशन भी कम हो चुकी होगी to a manageable level for these people मगर एक लेवल के बाद ये और ज़्यादा उसको नहीं खींच पाएँगे सस्टेनेबल नहीं हो पाएगा।
हाँ।
इसीलिए इन लोगों को पता है, इसलिए ये अपना प्लान बहुत हेस्ट हेस्टिली बहुत जल्दी जल्दी करने की कोशिश कर रहे हैं, पर वो होगा तो उसी स्पीड से जिस स्पीड से तय हो रखा है।
हम्म। राइट।
इसीलिए इनको ये चीज़ बहुत पहले लानी थी,
हम्म।
मगर वो जियो वाली टेक्नोलॉजी नहीं थी।
हाँ।
अब वो नहीं होगी तो उस लेवल पे नहीं ये ये, ये नहीं कर सकते। तो इसीलिए यूनिवर्स जो है भाई जब भी कोई लड़ाई होती है जब भी कोई बॉक्सिंग मैच होता है जब भी कोई डब्ल्यू डब्ल्यू का मैच होता है तो रेफरी बीच में होता है और दोनों साइड के लिए कुछ रूल्स होते हैं।
हम्म। हाँ।
तो उनको भी वो उस रूल्स को ओबे करना है यूनिवर्स वाले कि आप वो उस टेक्नोलॉजी को आप तभी हाथ में पा पाओगे जब दूसरी साइड तैयार हो उसके लिए।
हाँ।
अब दूसरी साइड के पास ही वो सपोर्ट नहीं है तब तक और आपके पास वो सारी चीज़ें आ जाए आप उसको इम्प्लीमेंट कर दो वो तो नाइंसाफी है।
हम्म।
वो फिर बिल्कुल मैच नहीं हुआ।
बिल्कुल।
तो इसलिए एवरीथिंग इज़ गोइंग दोनों साइड फेयर हैं।
हम्म।
कितना डैमेज होगा वो हमारे हाथ में है।
हाँ।
प्रिवेल करेगी पॉजिटिव साइड ही।
हाँ। हीरो जीतेगा।
मगर हाँ मगर और an individual level window of opportunity close होती जा रही है होती जा रही है होती जा रही है। तो हर इंडिविजुअल सोल अपने ऊपर जितना काम कर सकते हैं अपनी आत्मा के ऊपर जितना काम कर सकते हैं वो इस टाइम पे सबसे ज़्यादा मायने रखता है।
हम्म। Individual growth.
Yes at a soul level which is the real you
hmm hmm hmm, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो जितनी भी लेयर हम मतलब ये हटाते जाएँगे और जितना अपने आप को जानते जाएँगे उतना इजी हो जाएगा आगे हमारे लिए ये गेम। लेकिन बाहर तो बहुत कुछ होने वाला है, बहुत कुछ उथल पुथल, इंटरेस्टिंग और नई नई चीज जिससे कि मैं क्वेश्चन कर सकूँ अपनी एग्जिस्टेंस को
absolutely यस
और मैं जान सकूँ खुद की रियलिटी को।
yes इसीलिए इसीलिए जो लोग अध्यात्म के मार्ग पे हैं, जो लोग सिंसियर हैं, जो लोग इस पे आगे बढ़ रहे हैं, उनको कुछ डरने की बात नहीं है।
And that is the purpose. Hmm.
जस्ट एंजॉय द शो अब एंजॉय मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि मैं इस फीलिंग से नहीं कह रहा हूँ कि अगर आपके सामने कोई आने आने आने, आने वाले टाइम में सफ़र करेगा तो आप उसको देख के खुश हो नहीं। But within yourself enjoy the show कि एक मूवी का पार्ट है।
Hmm. Hmm. हम्म।
किसी की अगर सफरिंग हो रही है जितना हो सके उसको हेल्प करो पर एक एक पर अगर उसके बाद भी अगर वो सफरिंग आप कम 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 नहीं कर पा रहे व्याकुल मत हो।
Hmm.
क्योंकि हर सोल ने जो खुद किया है वो उस चीज़ को खुद ही डिजर्व करता है।
Hmm.
मतलब universe is hundred percent fair
Right right.
Karma based, everything is karma based. You you will get everything based on your karma, right?
But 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 आप अपना परोपकार मत छोड़ो, वो आपका धर्म है कि अगर अच्छा अगर कोई सामने कोई सफर, सफर कर रहा है, अच्छा ये तो इसका कर्म होगा, मैं इसको क्यों हेल्प करूँ, नहीं, वो फिर आपने अपना एक पाप कर्म बना दिया।
हाँ। हम्म हम्म
तो आप अपने लेवल पे जितना हो सकता है करो, बाकी उसकी सफरिंग उसके हाथ में है।
राइट राइट हम्म
अगर वो आप कम कर पाए ठीक है, नहीं कर पाए ठीक है, आप अपनी साइड से जितना हो पड़ता है वो करो, that's it, but not at the expense of your growth. इसलिए मैं लोगों को कहता हूँ, अभी तक लोग अपना पूरी एनर्जी वेस्ट करके थक के तीन तीन चार चार घंटे लोगों को समझाते थे, दस में से सौ में से एक सुनता था, निन्यानवे हँसते थे।
हाँ
अब मैंने कहा वो टाइम नहीं है, अब वो टाइम नहीं है, अब अब अपने ऊपर काम करो।
हाँ वो अब किसी को बताना नहीं है, अब साइलेंटली अपने फ्लैग फ्लैग्स गिरा के
हाँ, अब बस अपने ऊपर, अब अपने ऊपर ध्यान।
अपने ऊपर काम करते करते साथ में ना, जब अपने ऊपर काम करते हैं तब भी अंदर से ये जिज्ञासा तो होती है, यार मैं जितने ज्यादा लोगों को बता दूँ या जिनको बचा लिया जाए उनको बचा लिया जाए। तो अब वो टाइम नहीं है। Now you have to drop your flags and work secretly.
Yes, मतलब अपने ऊपर जितना टाइम हो, हो, हो पाए उतना टाइम अपने ऊपर लगाओ।
तो हम्म
ईच मोमेंट इज प्रेशियस.
हम्म
तो मेरे जैसे, आप जैसे, हम अपना टाइम सेक्रीफाइस करके जो भी ये सब करते हैं because we have a platform, तो वो सही है, पर ऑन एन इंडिविजुअल लेवल आप सबका यही काम है कि आप अपने ऊपर टाइम लगाएँ, invest in yourself.
hmm right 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 right. हाँ रजत जी, तो मेरे को जो आपसे कॉन्वर्सेशन करके इस टॉपिक पे जो समझ में आया है वो ये आया है कि we living we are living in a virtual reality simulated game which is called as matrix Maya. और इस माया के अंदर दोनों साइड हैं, गुड साइड बैड साइड, दोनों के प्लेस चल रहे हैं, अप्स एंड डाउन चल रहे हैं। एंड यू आर सेइंग कि गुड साइड जीतेगी। ऐसी कोई मूवी नहीं है जिसके अंदर विलन जीत गया हो या नेगेटिव साइड जीत गई हो। तो ये एक ऐसी मूवी है जिसमें हीरो ही जीतेगा, जिसमें पॉजिटिव साइड ही जीतेगी। और इवेंट्स किस तरीके से जा रहे हैं वो हमने इसके अंदर डिस्कशन किया, तो आगे आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आप फ्यूचर में इस वीडियो को देखेंगे तो ये वीडियो की डेट किस डेट पे अपलोड हुई है वो देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे इवेंट्स ऐसे हैं जो आपको अभी समझ में नहीं आएँगे और आगे फ्यूचर में आपको समझ में आएँगे। जब वो हो जाएँगे तो आप पीछे आके देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये चीजें किसी ने पहले डिस्कस कर चुके हैं इन डिटेल। तो इस वीडियो का पर्पस यही था कि जो लोग जितनी लेट जागें, जब भी जागें, अपनी सेल्फ ग्रोथ के लिए, अपनी सेल्फ enlightenment के लिए, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के लिए हो रहा है ये सब कुछ। The entire process is driven for this and this only purpose, your self actualization. तो ये यूनिवर्स आपको जो भी दिखाएगा, शेक करेगा, जो कुछ भी इवेंट्स होंगे, नेगेटिव पॉजिटिव, जो कुछ भी उथल पुथल होगी, वो सब आपके लिए है कि आप अपने सत्य से अवगत हों। तो मेरी तरफ से इतना ही है रजत जी।
Thank you so much. बस मैं बस मैं दो चीजें और बोलूँगा।
अब एंड में आप बोलना चाहें।
एक ये कि हालाँकि आपने बोल आपने भी सही बोला कि ये हम एक matrix, एक गेम के तरीके से सोच सकते हैं, पर अगर आप स्पिरिचुअलिस्टिक टर्म्स में बोलें तो we are living in an cosmic dream of God. ये भगवान का ड्रीम है, हम उसके अंदर के पात्र हैं।
राइट। हम्म।
तो इस तरीके से अपने आप को समझिए, इस पूरे जो भी अभी आगे वाले आने वाले इवेंट्स होंगे उसको समझिए।
हम्म।
अपने आप को इस बॉडी से एसोसिएट मत करिए।
हम्म। हम्म।
आप इसके अंदर बैठे हुए ड्राइवर हैं, जैसे कार के अंदर ड्राइवर होते हैं, आप अपने आप को कार नहीं समझते,
आत्मन।
आत्मा हो।
हम्म।
और लास्ट इसीलिए डेथ से नहीं डरना।
हम्म।
अभी भी जो सारे इवेंट्स होंगे और आगे भी सारे इवेंट्स होंगे, ये एक ही कार्ड प्ले करेंगे आपको अपने साथ एग्रीमेंट में लाने के लिए, वो है फियर ऑफ, वो है फियर ऑफ।
मर जाओ, मर जाओ। हम्म।
एक हमेशा, एक सेइंग हमेशा याद रखना, fear of death will not stop you from dying, it will rather stop you from living.
Right.
तो यहीं पे हम अपना आज का पॉडकास्ट स्टॉप खत्म करते हैं।
Thank you for this amazing conversation Rajat ji, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और भी बहुत से सवाल हैं मेरे दिमाग में जो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, वो हम आगे की वीडियोस के अंदर कवर करेंगे और आज के लिए हम इसे एंड करते हैं, एंड गेम करते हैं। <laughs> ठीक है Rajat ji, thank you, thank you, thank you.
Thank you so much. Thank you.